लाल किताब जो थी बड़ी एक सिंपल आप समझलो की ऐसी बुक है जो आपको लाइफ के अंदर क्या करना है क्या नहीं करना वो सिखा देती है पहली बात लाल किताब क्यूं बहुत एज रखती है बाकी चीजों के उपर उसका एक रीजन है हमेशा ना there is a conflict हमेशा there is a conflict कि बही करम जादा important है कि जो भग्य में लिख दिया वो important है अगर जनम पत्री में कुछ है आपने यह बोल दिया कि बही देख तेरा तो समयी खराब है तो फिर तो हम कर क्या लेंगे फिर मैं इस तक करम नहीं करने चाहिए और अगर फिर बही करम करने से सब कुछ ह होते है तो फिर इसका matter किया है फिर मतलब यह सब बेकार है अगर हम बात कर रहे है कि तेरा यह गर अच्छा है यह बुरा है यह काम करेगा यह नहीं करेगा फिर यह सब बते लाल किताब जो है ना वो precisely यह नहीं बोलती कि आपको ना भई आपको भगवान ने कुछ गलत दे है तुम्हें वो करना है काम तो लाल किताब ने यह नहीं बोला कि जो यह यह फिक्स है यह बात कि यह तो ना हो गई underpresents को काट नहीं सकता है जो कुछ नहीं यह करम कितने मर्जी कर लो भाई अगर तुमारी जनम पत्री खराब है तो कुछ नहीं होगा नहीं नहीं उसने है वो भाई अगर तुमारी जनम पत्री एक्स है तुमारे प्लैनेट एक्स है तो तुमारे अगर करम ऐसे होंगे तो तुमारा रिजल्ट ठीक हो जाएगा और अगर तुमारे करम वैसे होंगे तो तुमारे रिजल्ट खराब हो जाएगा simple, दोनों चीजों में अब मैच बन गया न, कि भाई देखो destiny, जो है न, वो आपके कर्मों से बदल सकती है है न, और वहाँ पर astrology का क्या रोल है, कि astrologer आपको यह बता सकता है कि भाईया, तुम्हें करम क्या गरने है, ताकि तुम गलत करम ना गरो करम सही कर लोगे, तो चीज़े बदल जाएगे लाल किताब कहती है कि भईया, देखो, तुम्हारी जिंदगी में यह गटनाए हो रही है उसके पीछे यह यह चीज़े है, मतलब कि यह यह तुम्हारी जिंदगी में हैं, तो तुम इनको हटा दो बदल लो अपने आपको तो भग्ये भी बदल लोगे तो यानि कि करम अपनी जगे है और डेस्टिनी अपनी जगे है और लाल किताब ने दोनों चीजों को ये बुला कि भईया, ये दोनों चीजे एकदम बनाबर की है मतलब ऐसा नहीं कि डेस्टिनी सब कुछ है और करम कुछ नहीं है और ऐसा नहीं कि करम से ही सब कुछ होगा करम बहुत प्रधान है, करम प्रधान है मतलब इसमें तो कोई शक ही नहीं है, मतलब इसमें तो कोई शक्की बात नहीं है, लेकिन क्या करम एक तो यह है कि हम काम करते हैं, जॉब करते हैं, अपनी जॉब कर रहे हैं, वो सारी बात है ठीक है, लेकिन हमारे अंदर कोई एब भी तो हो सकते हैं, जॉब करते हैं, लेकिन हो सकता है, हमारे अंदर कोई कमिया हो, हम किसी को परिशान कर रहे हो, हम दूसरों का ख्याल ना र गर के बार कुट्टा बैठावा, उसके उपर पानी डाल देते हैं उसे बंगाने के लिए जिसके कई जगा आप देखोगे, भी जब सीखोगे जैसे जैसे अगर इसका केतु इस घर में है तो यह ऐसे करम कर रहा होगा यह गर के बार कुट्टे के बार पानी डाल देगा और वो और खराब हो जाएगा अब भी कुट्टा है, जानवर है, अगर सर्दियों में उसके उपर भी ठंडा पानी डाल दूँगा कई लोग ठंडा पानी निए गरम पानी डाल देते हैं, खौलता हुआ कि आज की बाद आए गई नहीं इतना चल जाए तो आप किसी प्राणी को जब भले ही आप कुछ भी अच्छा कर रहे हो चाहिए आप बहुत महनती हो अपने काम के अंदर लेकिन आप देखो ना आप करम कहा जा रहे हैं आप क्या कर रहे हो कई लोग गाये को पीट रहे होते हैं किसी और जानवर को टक कर मार देंगे किसी और के साथ गलत कर देंगे कई लोग अपने बीवी के साथ गलत कर देंगे कई लोग अपने पती के साथ गलत कर देंगे मतलब आप कहां पर गलत ये करम का मतलब से भी आना ओफिस जाना कि हमें पैसा तो वहीं से आना है नहीं नहीं करम तो सभी चीज़ों में है तो लाज़ दा जब तुम गलत कहां पर करोगे जो तुमारे साथ ऐसी गटना गटेगी और तुम अगर उसको सुधार लोगे अपने करमों को तो ठीक हो जाएगा सब कुछ है ना जैसे एक बड़ी common सी चीज़ है कि अगर मालो किसी को जुपीटर ठीक करना है तो हम बोलते ना अगर ये बंदे के दिल में हमदर्दी रहेगी दूसरों के परती जुपीटर के है आपके दिल में जो हमदर्दी है दूसरों के परती हमदर्दी होगी दूसरों के सुख दुख का आप ख्याल रखोगे आपको ये लगेगा कि नहीं आर अगर कोई भी प्राणी है जो चाहे बली वह आपके आफिस में काम करने लग कुलीग है अगर सो कोई परिशानी होती है और आपको दुख होता है तो इसका मतलब आपके अंदर जुपीटर जिंदा है आपका जुपीटर सही काम कर रहा है अगर रोड पर भी किसी जानवर के साथ कोई दिक्कत हो रही है और आपका दिल दुख रहे तो इसका मतलब आपके अंदर है लेकिन कई लोगों को फरक ही नहीं पड़ता वो कहता है नहीं भाई देख तंखा तो मैं बहुत अब आपके अंदर कि सामने अपने ही इंप्लॉई है अपने साथ ही काम करने वाला बंदा है आप उसके बॉस हो वो कह रहे है बाई साम मेरी मम्मी की तब्याद बहुत खराब है जी गांओ जाना है दो दिन की चुट्टी देदो बस जा गर वापस आ जाओ बंदा गया रहे ना ना तेरे टार चिन्दिगी में नोगरील लेकिन कोई सोचो हर इंसान के साथ जब गलत होता है तो वो गहता है इखो जी भाई-साब, हमने तो आज तक किर जिए गलत नहीं कर, हमारे साथ बता निया सा क्यू को रहा है, अरे भई, करा है गलत, है न, वो लाल किताब के अंदर, न, जो जर्नी है लाल किताब की न, उसके अंदर दिखाई देता है कहा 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 गलत कर दिया, और क्यों ओड़ी है वो गड़बड तो लाल किताब के अंदर हर चीज की ना कुछ निशानी बताई गई कि भाई ये चीज है इसकी ये निशानी है अगर आपके कोई भी घर के अंदर किसी भी प्लैनेट को अच्छे बुरे की तुलना निरी करी गरी ठीक है हर घर में कुछ घर में प्लैनेट बहुत अच्छे होते हैं कुछ घर में बुरी होते हैं लेकि लाल किताब ने एक बात बुली सीधी सीधी कि देखो भाई अगर बहुत अच्छे और जब किसी बंदे की बरबादी हो रही होगी और आप उससे पूछो गए कि भाई तू ये काम करता है वो कहां जी मैं ये काम करता हूं जी तो फिर उसको समझ बाए था अच्छा जी भाई मेरी सब बरबादी क्यों हो रही है अब यहां पर करम अपनी जगे है लेकिन कुछ चीजे उसके लिए प्रोबिटेड है कि भाई ये मत कर तू तू तेरे लिए वैसी सही है सब कुछ सही है और किसी का जुपीटर बहुत खराब भी है तो उसको भी बता दिया कि भाई अगर तू तो ये ये काम करेगा न, तो तेरा ये result अच्छा ही देगा तीर को तेरे लिए ये ठीक हो जाएगा बस, बात खतम हो गई तो कही न कही जो करम की बात हो रही है और जो डेस्टिनी की बात हो रही है, ला किताब या आप अच्छा वाला लोग है या बुरा वाला लोग है तो लाल किताब के अंदर यह सबसे बड़ी खूबी है कि वो आपके कर्मों के एक तरीके से आपके कर्मों को define कर दे ले भई तुम्हें ये काम करना और ये काम नहीं करना ये काम करोगे तो दिक्कत में आओगे और ये काम करोगे तो फिर कुछ बरजी कर लो सही रहोगे, चिंता मत करो, बस ये मत करना बागी सब सही है जिंदगी में और आप देखोगे over a period of time कि लाल किताब, even लाल किताब नी कोई भी form of astrology astrology, या वास्तु या कुछ भी आपको actually ये कोई prediction book नी, लेकिन आपको जिंदगी कैसे जीनी है ये सिखाती है astrology हमें ये सिखाती है कि हमें अपनी life कैसे जीनी है कैसे हमें अपनी life को ठीक रखना है और हमें तरीका पता चल जाता है, it's a way of living मतलब ये जिंदगी जीने का एक तरीका है astrology को follow करना भी एक जिंदगी जीने का तरीका है ये आपको सिखाती है कि देखो ऐसे करोगे तो ये होगा ये करोगे तो ये होगा और जब आप वो काम करते हो जो की आपको करने चाहिए तो आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे और जब वो काम करोगे जो आपको नहीं करने चाहिए तो रिजल्ट खराब हो जाएगे लाल किताब के बारे में बहुत सारी चीज़े हैं कि ये कोई आसमानी किताब है ये तो जमीन से पैदा होई थी जमीन से निकली थी आसे बहुत सारी चीज़े बूली जाती हाला कि तेको जो ओफिशल चीज़ा उसको समझना ज़्यादा बहतर है लाल किताब बेसीकली जो में आथर है है ना वो पंडित रूपचन जोशी जी है ठीक है पंडित रूपचन जोशी जी है पंडित जी ने किताब लिखी है ना उनका क्या फलसफा था क्या चीज़े थी क्या चीज़ उनके दिमाग में थी वो उनका दिमाग जानता है लेकिन जो चीज़े लिखी वो कमाल है मतलब कि वो एकदम सटीक है और इतनी सटीक जो जानकारी है वो कहीं पे और दिखाई नहीं देती मतलब एस्ट्रोजी की किसी फॉर्म में शाहिद इतना सटीक नहीं लिखा हुआ जो लाल किताब के अंदर लिखा है मतलब बिल्कुल क्लियर ही यह लिख दें कि अगर यह से होगा तो ऐसे हो जाएगा तो इसलिए आप यह नहीं कह सकते कि उन्होंने कहीं से कोई एस्ट्रोजी की एक फॉर्म उठाई और उसी को आगे एकस्पेंड कर दिया ऐसा नहीं लेकिन गहरा ही थी जो भी सोचा, सोच तो नहीं कि है ना मेरे जैसे विक्ति तो एक टीचर है ना मैं तो आपको एक से पढ़ा सकता हूँ है ना लेकिन जिस विक्ति ने लिखी है वो तो मतलब उनका तो कोई मुकाबला ही नहीं है ना दुनिया के अंदर और जो इसने ऐसी एक पुस्तक लिख दी इतना बड़ा गरंथ लिख दिया अपने आप तो पहली लाल किताब जो थी 1949 के अंदर प्रिंट हुई थी और लगबग 383 जो थे उसमें पेज थे फिर 1940 में दुबारा लाल किताब चपी ना लाल किताब के अर्मान ठीक है और उसके अंदर भी करीबन 156 पेज़े थे फिर तीसरी लाल किताब 1941 में चपी ठीक है ना और उसके अंदर 400 प्लस पेज़े थे और फिर 1942 की जो लाल किताब थी उसके अंदर भी around 400 पेज़े थे 384 इतना थे और जो लास्ट लाल किताब है वो 1952 में चपी थी जिसके अंदर more than 1000 प्रसाजली स्पीकिंग 1171 1171 पेज़े थे उसके अंदर और यह अलग-अलग टाइम पर यह लाल किताब तो जैसे जैसे पहली लाल किताब लिखी गई फिर दूसरी फिर तीसरी फिर चौथी यह वर्जन है अलग-अलग है न तो उसके अंदर भी amendments हुए और अब सिर्फ amendments ही है मतलब market के अंदर इतनी सारी लाल किताब है हर किसी ने लाल किताब लिख दी और वो लाल किताब कहीं से कहीं पहुँच चुकी अब वो है न और उसके बाद बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे जो मेरे पास हाथ से लिखी वी लाल किताब है मेरे दादा जी ने लाल किताब हाथ से लिखी वी लाल किताब है हमें हमारे पास ओरिजिनल लाल किताब है हमारे पास पता नी जमीन से निकली भी लाल किताब है, सब तरीके के लोग मिलेंगे, मार्केट के दर पता नहीं कितने लोगों के पास हाज से लिखी भी लाल किताब है, आज तक यह समझ में नहीं आया मतला, अगर आप यूट्यूब पर वीडियो देखने जाओगे तो शायद ऐसे पश्यूब पैस भी कोई लाल किताब नहीं थी, है ना, मैंने printed लाल किताब ही पड़ी है, जो intéressant मिलती है, मार्केट के अंदर है ना, मिरे पूरवजो के पास भी कोई लाल किताब नहीं थी कभी भी और उनका पंडित रूप चंचोशी जी से भी कोई वास्ता नहीं था, मैं पहली बता दूँ आपको, शुरू करने से पहले ना वो उनके जानकार थे, ना वो उनके साथ कभी रहते थे हाँ, अगर ये बोलोगे कि वो पंजाब से थे और मेरा कोई पंजाब से लेना देना है, तो आईए एक बोल सकते हो उन्होंने एक जो किताब है वो लिखी और उसके अंदर इतना सब कुछ है, जो कि इतना सब कुछ लोगों को दे रहा है, इसके बारे में भी एक फर्दर स्टोरी है कि पंडिज जी जो थे वो सरकारी वेक्ती कोई थे और उन्होंने, जो अंग्रेज अफसर थे ना, उनकी एज के हिसाब से और उनकी कुछ चीजों को देखकर, जैसे हातों को देखकर या कुछ उनको कुछ बाते बताई कि आपके साथ ऐसा होगा या यह होगा, आपके घर में अगर ऐसा है तो यह होगा, आपके यह तो ऐसा होगा तो अंग्रेज जो ओफिसर था था ना वो हिरान हो गया सुनकर कि भई यह तो ऐसा कैसे बता सकता है कोई बंदा मेरे बारे में मतलब वो बड़ा हिरान वो उसको लगा कि ये क्या चीज है तो उसने बताए भी हमारे यान ऐसे astrology होती है, मतलब विद्या है ये तो उसने कहा ये तो बड़ी interesting चीज है और इसको कहीं बही note down करो, अगर आपने कभी ऐसे पुरानी movies देखी हो होगा कि उसकी टीम जो थी लोगों के उपर experiment करती रहती थी, या जैसे बहुत popular series है, Indiana Jones वाली, Lost Ark या जो भी है, वो सब तो उसके अंदर भी वो खोज करते रहते हैं वो Hitler के लोग पीछे लगे रहते हैं जो उनके पीछे कि वाई, क्या ऐसा हो सकता है जिससे पूरी दुनिया के उपर कबजा हो जाए तो वाक्य उस जमाने में ऐसा था और बहुत सारी चीज़े खोज करीगे आदमी की बॉड़ी के उपर से लेकर हर जगा तक experiment हुए, जग जीतने के लिए तो उस अंग्रेज अफसर को ये बड़ी चीज़ लगी कि इसमें कुछ है दम, तो उसने बोला कि ये ना एक कहीं नोट डाउन कर ली जाए सारी चीज़े, तो जो सरकारी रिजिस्टर उस जमाने में होते थे और आज भी आप जाओगे ना सरकारी रिजिस्टर बहुत सारे ऐसी जगहों पर आपको दिखेंगे लाल वाल रंग के सरकारी रिजिस्टर होते थे तो वो जो पंडित रूप चंच जोशी जी वहाँ काम करते थे तो और उन्होंने बोल, ऐसा मतलब यह भी एक स्टोरी भाई, एक्चुल भाई मैं आपको वही चीज़ बता रहा हूँ जो पता है, मतलब कोई ऐसा नहीं कि मैं यह वहीं पर था, उसमाद मौजूद है, ऐसा कुछ नहीं है गाओं, तो वहाँ पर उन्होंने सब करा, लेकिन वह सरकारी नौकर थे तो अपने नाम से कोई बुक नहीं छपवा सकते थे तो जो पहली लाल किताब जब प्रिंट हुई थी, तो वो जो प्रिंटर है, है ना, उनके नाम से, मतलब उसमें ऑथर का नाम नहीं है, उसके अंदर जो जिस ने, जिस कंपनी ने छापी है, मतलब जो प्रिंटर हैं, उनका नाम है, और उनके नाम से वो पहली लाल किताब काई तो वैसे हुआ BY यही सब था न तो इसलिए वहाँ पर जो है उनका नाम उसमें नहीं था है बतलब लेकिन बाद में तो ठीक है सब जगह रहाल सबको पता ही है जो भी चीजह हुई ठीक है न तो इसलिए बहुत सारी चीजे एसी अलग-अलग और भी कहानी है तो कई लोग बोलते हैं कि क्योंकि ये उर्दू में लिखी गई और इसमें अर्भी के बहुत शब्द हैं तो ये कहीं इरान से आई और फारस से आई और जमीन से निकली अईसा कुछ नहीं है उस वक्त official language अर्दू थी खासतर से उस एरिया की जो North India का एरिया था तो उस सारे एरिया की official language अर्दू थी आज भी अगर आप दिल्ली में भी एक police station के अंदर अपनी complaint लिखवाने जाते हो तो उसके अंदर जो complaint लिखी जाती है उसके अंदर शब्दी उर्दू के यूज होते है मतलब इतना impact है उसका आज भी वो जो शब्द होते है वो बकाइदा रिपोर्ट लिखने का एक तरीका है और वो जो तरीका है उसके अंदर वो जो शब्द है वो बकाइदा उर्दू के ही यूज होते है तो मतलब इसमें इतनी कोई बड़ी बात नहीं थी जो कि लोगों ने बोला जिन नहीं जी ये तो कहीं आरब से आई थी और ये हुआ उस वक्त एक official language जो लिखने वाली जो language थी वो उर्दू ही थी सबलो ऐसे मान के चलो नॉर्थ इंडिया के अंदर ज्यादा तर चीज़ें उर्दू में लिखिया थी पंजाब के अंदर जो newspaper चपते थे वो भी उर्दू में चपते थे तो उर्दू एक normal language थी जो वहां के सभी लोग जानते थे आज भी पंजाब side में उर्दू के newspaper बिखते हैं क्योंकि जो बजुर्ग हैं पढ़ने वाले हैं अब तो इतने रहे नहीं लेकिन जो हैं वो आज भी उर्दू पढ़ते हैं मतलब ऐसा कुछ नहीं है उर्दू कोई ऐसी language नहीं थी जो कि किसी को आती नहीं थी तो सब को आती है ऐसा कुछ भी नहीं है प्ले स्टेशन में रिपोर्ट रिपोर्ट लिखने वाला बंदा भी स्पेशल होता है वो अपने तरीके से उन शब्दों को लिखता है वो आज भी उसी format में लिखे जाते हैं उनका तरीका आज भी कुछ-कुछ ऐसा ही है तो ऐसा कुछ भी नहीं जैसा कि कई लोग कि इसमें बहुत ही ज़्यादा ऐसी चीजे थी और कोई ऐसा कुछ हो गया और वैसा कुछ हो गया वो सब चीजे इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है अगर आप देखोगे तो नॉर्मल चीजे हैं पर उसब क्रम था वो कहीं न कहीं missing था तो उसको थोड़ा सा मान सकते हो कि हाँ थोड़ी सी भाव पर एक टिकत थी या जो एक सिलसलेबार चीजे नहीं थी और आज भी लाल किताब जो पहली लाल किताब लिखे दिकिए कि कि देखो, कुदरत आपके उपर जाहिर करती है, लाल किताब ने, precisely speaking, ऐसा बोला गया, कि हर चीज कुदरत जाहिर करती है, आपके उपर कि मालो, किसी का शनी खराब है, या खराब होने वाला है, है ना, तो कैसे पता चलेगा, तो ऐसे symptom बताए गए लग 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 जैसे बता दिया गए कि भी देखो भाई अगर उसका मकान बन रहा है तो उसका कोई हिस्सा गिर जाएगा प्रेंटर कंस्ट्रक्शन गर है हिस्सा गिर जाएगा यह बना बनाया मकान है उसका कोई हिस्सा गिर जाएगा पता चल जाएगा कि बही शनी खराब हो रहा है इसका है ना भैस मर जाए कोई तो पता चल जाएगा हाँ बही शनी खराब हो रहा है अचानक से बाल बहुत ज़्यादा जढ़ने लग गए पता चल जाएगा बही शनी खराब हो रहा है इसका अब किसी का शुक्र अच्छा चल रहा है, और अगर मालोग खराब होना शुरू हो जाए, तो ऐसे बोला कि शुक्र अगर खराब होगा तो चोट नहीं लगेगी, लेकिन अंगुठे में दर्श चुरू हो जाएगा. चोट नहीं लगे कि यंग उठे में दर्श शुरू हो जाएगा तो बंदों पता जाएगा भई तरह शुक्र खराब हो रहे अचानक से skin की problem शुरू हो जाएगी समझ में आ जाएगा भई शुक्र खराब हो रहे तो symptom बताया symptom की ये symptom है इस चीज से तुम्हें पता चल जाएगा भई मेरा फलाना गरह खराब हो रहा ठीक कर लो कर सकते हो तो ठीक है ना बहुत सारी चीजों के अंदर सिर्फ symptom अब ये गाओं वाओं की कहानी है मतलब इसमें जब लिखी गई जहां पर हो गाओं का एरिया था तो ऐसे लिख दिया कि अगर आपका सूर्य खराब हो रहोगा आपके घर से बूरे रंग की गाएब हो जाएगी गुम हो जाएगी अब आप बोलो गया रम तो पालते ही नी बूरे रंग की गाएब तो हमें कैसे मतलेगा लेकिन अभी इसका रिपर्जेंट कर रही है या ब्लैक वो जो भैंस बोला की काली भैंस है तो वह आपको शनी को रिपर्जेंट कर रही है तो शनी से रिलेटेड दूसरा आर्टिकल के अंदर आपको वो दिक्कत आ जाएगी हमें उसको आज के हिसाब से समझना पड़ेगा तो इस तरीके से उन चीजों को समझना है ना तो हमें यह पता चल जाएगा कि कोई भी चीज जो है ना वो क्यूं ऐसा रिजल्ट हमें प्रोड्यूस कर रही है अब जैसे पुराने वक्तों से ही हम क्या करते हैं हमें एक चीज बुली जाती है कि घर से बाहर निकलो ना कुछ मीठा मुँमें वो दई और शक्कर डाल लो ऐसा कर लो ऐसा कर लो है ना कई होता ना मुँमें चीनी डाल लो तो मुमें चीनी डालना मुमें चीनी डालने को लाल किताब में बताया गया कि जो कभी भी जैसे अलग-अलग चीजों से अलग-अलग चीजों का लेना देना है अगर सूर्ये का असर किसी का खराब हो रहा हूँ है न सूर्ये का असर खराब हो रहा हूँ या किसी का सूर्ये खराब हो रहा हूँ तो ऐसे व्यक्ति के लिए ये मूमे चीनी डाल कर जाना है न या मूमे चीनी डाल कर उसको पानी पी कर फिर जाना वो उसके लिए शुब क्यों है था क्योंकि सूरिय का जो मित्र है वो मंगल है ऐसा भी मैं बताओंगा समझाओंगा भी घबराना मतभी तो मैं सर्फ वो बता रहूँ मैं बाकी चीज़े बताओंगा तो जैसे सूरिय का मित्र माल लो मंगल है ठीक है न? और आपके मुँ में जो सलाइवा पैदा हो रहा है जो थूक बन रहा है वो मंगल और चंदरमा मिल जाते है और ये दोनों सूरिय के मित्र है और जब वो मीठा डालते हो न? तो वो दोनों मिल गए तो जब उसको ले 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 तो पानी के साथ आपने उसको ले लिया, तो वो क्या करते हैं, वो सूरिय को बलवान कर देते हैं, जब अपने मित्रों की स्पोर्ट मिल जाते हैं, तो बलवान करते हैं उसको, तो ऐसे बड़े सीधे सीधे उपाए बताएगा, और यह उपाए नहीं, यह ancient time में जर्नल प्रैक्टिस थी, पहले astrology समझाएं, घर के बच्चों को, बड़ों को, बुडों को, और फिर बताएगी यह करना है, तो उन्होंने बोला कि यह रिवाज है, उसको रिवाज बना दो, जो भी चीज हमारे लिए जरूरी है, उसको रिवाज बना दो, जो भी चीज जरूरी है हमारे लिए, पही दुलन घर आती है, तो उसके साथ यह करना पड़ता है, या किसी को यह गिफ्ट देना पड़ता है, या यह कपड़ा देना पड़ता है, तो जो रिवाज बनाए, वो उस चीज को सोचके बनाए, कि कौन से ग्रह को इंपेक्ट करना है, तो एक जर्नल तरीका बना दिय लागी पिस सभी के लिए जो चीज लागू हो जाए जाए अब हम क्या समझ लेते हैं हम लेते हैं अगर हम चीनी मू नालके चलेजाएंगे तो को पर उसका जलए इस चाई तो कनी बिलते हैं पर उसका जो भुंत बिखारуск कर रही जा auto करना कई तो लाल किताब के अंदर ऐसे बहुत सारी चीजे जो हैं वो मौजूद हैं जिससे कि आप यह जान सकते हैं कि डे-टू-डे वेसे पर क्यों करना है आज की हमने क्लास मंगलवार के दिन रखे हमने का चलो लाल किताब मंगलवार के दिन क्लास शुरू करेंगे फिर 26 जनवरी का दिन भी था और अभी आठ बज़ रहे थे तो मैंने यह सोचा था टाइमिंग वैसे मेरे साड़े साथ बज़ेगा रहता है क्लासेस का सभी यह क्लास specially आठ बज़ेस लिए रखे थी क्योंकि यहां से वो जुपीटर की होरा शुरू हो रही थी तो मैंने का जुपीटर की होरा के अंदर ही क्लास रखेंगे तो ज़्यादा बेटर है आप लोगों को ताकि समझ में आए बहुत अच्छा है और लाल किताब के अंदर सबसे यहादा एहमियत बीस-पक्चिस साल पहले किसी जोशी ने बोला था जंतिगी में कभी रेड गलर मत पहना तो मेरे को बात में समझ में आया कि उसको ज़्यादा कुछ नॉलिज नहीं थी मेरे को रेड पहनने से बहुत फायदा होना था उसने मेरा फायदा बहुत टाइम थक रोके रखा तो मैं अभी वो स्पेक्स लेने गया ना तो मैंने उसको बूला जिससे बहुत बाईचांस अभी लगे है यह मेरे को पहले मेरी आखे एकनम परिफेक्टी फिरो किसी ने बोला भाई अभी अवर इतनी हो गई है कि कम से कम पढ़ने के लिए तो लगाई लो तो मैं ने बोला ठीक है वो उसको चेक करवागे मैंने लगा ले दे पढ़ने के लिए तो मैं जब गया वो ग्लासे लेने के लिए त क्योंकि मैंने का यार वो कहता कि THIS क्या मंठ नहीं है इसको लगाने से पैसे आएंगiben रेड़ क्लर को प्रवाइब लॉजिक में समझा नहीं सकता लेकिन आते हैं पैसे फ्रेम लगने से भी आते हैं पैसे कि तो कहने का मतलब यह कि अलग-अलग चीजों के लिए और यह बड़ी अच्छी चीज है हमारी जो सुसाइटी है उसके अंदर कि यह जो हम चोटी-चोटी चीजे समझते हैं न कि यह जो बुजरुग लोग बोलते थे कि यह मत करो यह करो यह मत करो हमें लगता है कि यह तो यह यार ऐसी पता नहीं क्या यार यह कुछ भी बोलते रहते हैं यह तो अंदर विश्वास है यह फलाना इससे क्या होगा नहीं वो सही थे और उन्हें सही सिस्टम बना रखे थे अब वो लोगों को पुरी जानकारी नहीं हो सकती थी कि दिंगरोंगी तो कुछ चीजों से ऐसा क्लियर कर दिया कि यह चार-पांच काम इंसान रोज करेगा ना तो उसके सारे गरह ठीक ही रहेंगे जैसे कि अपने खाने में गाये के लिए कुट्य के लिए को एक लिए तो वैसे ठीक हो गया ठीक है नौ में से तीन वैसे रोज ठीक करे जा रहा है वो तीन ने तो गलत हैसर देना है रोज चीनी खांके निकल रहा है तो चौता गरह भी ठीक हो गया है ना फिर दिन के अंदर उसे दो एक्टिविटी उन्होंने देखा तो इंडिया के अंदर ना कोई गरीब था, ना कोई भूका था, ठीक है, और ना कोई ऐसा विक्ति उन्हें मिला, मतलब जो भीग मांग रहा है, या जिसने कोई फटे पुराने कपड़े पहन रखे, नहीं, हर बंदा ठीक दिखा उनको, हर बंदा, मतलब ऐ इसा कैसे हो सकता है, वो एक देश में गया, वो तो कंगे थे, अंग्रेश तो उस वक्त, उनके पाग कुछ था ही नहीं, वो तो लूटने के रादे से ही तो हर जगा चलते थे, इंडिया को लूटने की जुरती नहीं थी, यहां पर उन्हें कोई गरीब ही नहीं दिखा, औ क्योंकि यहां कल्चर कैसी थी, कि अगर किसी के पास कुछ नहीं है ना, तो उसको दे दो, पडोसी दे देगा, तो कोई बंदा भूका नहीं मर सकता, अपने पडोसीया ख्याल रखना है, इसको देना है, कोई मांगने वाला आया, उसको देना है, कोई भिक्षा मांगने तो लाल किताब के अंदर आपको ऐसी चीज़ी दिखाई देंगी बहुत सारी, तो बड़ी बहतरीन किताब है, क्यूंकि आप में से बहुत सारे लोग बहुत नए हैं ऐस्टोलोजी के लिए, और कई लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शाहिद आज से पहले कभी ऐस्टोलोजी का जिक्र जादा समझा नहीं हैं, तो बिल्कुल बेसिक लेवल पे पहले हाउसेज, प्लैनेट उनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताऊँगा, है ना, फिर उसके बाद हम बातचीच शुरू करेंगे, ठीक है ना, तो पहले उसके बारे में समझते हैं, थोड़ा सा बिल करेंगे, ठीक है पारे में आपको बिल्कुल भी ट्रीक वायं। देखे, एक जब जनम कुंडली बनती है तो जनम कुंडली के अंदर बारा घर होते है ठीक है, बारा घर, बारा खाने लाल किताब के अंदर ज़्यादा तर ऐसा लिखाव है खाना नंबर एक, खाना नंबर दो, खाना नंबर ती तो बारा खाने होते है 12 houses, 12 खाने, ठीक है, ये जो है, जब भी कोई जनम पत्री बनेगी, जनम पत्री बनाने का तरीका वगएरा सब मैं आपको सिखा दूँगा, है ना, मैं आपको कोई वीडियो डाल दूँगा, जिसमें आप देख पाओगे, ठीक है, तो ये 12 खाने हैं, खाना नंबर 1, खाना न 8, 9, 10, 11, 12, तो ये 12 खाने, इस टाइब से 12 खाने बने होते हैं, इन 12 खानों में ही सब कुछ है, 12 राशियां हैं, है ना, 12 राशियां हैं, लाल किताब के अंदर कन्फ्यूजन नहीं हैं, क्यों लाल किताब ने राशियों को अटा दिया, लाल किताब ने राशियों को अटा दिया, हटा कैसे दिया, ऐसा नहीं कि यह बोला कि राशिया नहीं, सीधा बोला कि एक काल पुरुष की कुंडली के उपर ही सब कुछ है मतलब लाल किताब में जैसे माल लो, क्या होता है, जब आप राशियां जो होती है मैं एक वीडियो अलग से डालूँगा, सब लोग उसको देख लेना, है न, वो पुरा का पुरा राशियों के उपर एक वीडियो जो है, वो डालके मैं उसमें दिखा दूँगा, लेकिन ऐसे बोला, ऐसा समझो कि भई, जैसे एरीज साइन है, या मेश राशी एक नमबर लिखा होगा, ठीक है, हो सकता है किजी का साथ में खाने में एक नमबर लिखा होगा, लाल किताब कहती है, आपकी परसनल कुंडली में कहीं पर भी लिखा हो, एक नमबर, कहीं पर भी लिखा हो इस बात के कोई माईने नहीं है एक नमबर आपका यही है बस खाना नमबर एक ही एक नमबर है मतलब ठीक है अगर हम खाना नमबर एक में एक नमबर लिखेंगे तो समलो काल पुरुष की कुंड़ी बन जाएगी तो लाल किताब काल पुरुष की कुंड़ी के ओपर चलती है मतलब कि वहाँ पर खाना नंबर एक के अंदर एरीज राशी है, बस आपने ऐसा नहीं करना कि जो अपनी कुंड़ी बनाओ तो जहाँ पर आपका एरीज हो, उसको खाना नंबर एक माल लो नहीं, कुछ नहीं जहाँ पर आपका पहला हाउस है, बस वो ही है, फर्स्ट हाउस is फर्स्ट हाउस, और वो ही समलो एरीज राशी है वहाँ पर, मैं अकॉर्डिंग टू लाल किताब, आपने यह नहीं देखना कि वो राशी नंबर, हमारा खाना नंबर दस के अंदर एक नंबर लिखा हो है तो मेरा खाना नंबर दस एरी साइन है, नहीं, वो खाना नंबर दस है, और वहाँ पर काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से दसवी राशी है, ठीक है, यानि की कैप्रिकॉन, बस लाल किताब में कोई कंफ्यूजन नहीं, सीधा सीधा, आपको सिर्फ खाने देखने हैं, खाना नंबर एक, खाना नंबर दो, खाना नंबर तीन, खाना नंबर चार, खाना नंबर पाँच, इस टाइप से अलग-अलग खाने दे रखे हैं, लाल किताब के तो हमें खाने किसे मतलब है, हमें राशी से यहाँ पर फिल्हाल कोई मतलब यह, जहाँ जहाँ होगा थोड़ा बद तो मैं कुछ चीजे एक्स्प्लेइन कर दूँगा, तो बड़ा सिंपल है, बारा खाने, उन बारा खानों में प्लैनेट है, जो प्लैनेट जहाएं, बस उसी के हिसाब से उसका रिजल्ट तै किया गया, कि क्या र लिखे वे हैं, कि कौन सा जो खाना है, वो किसका पक्का घर है, किस प्लैनेट का पक्का घर है, तो जब हम बेसिक लेवल से कोई चीज स्टार्ट करते हैं, तो ऐसा समझिए कि नौ प्लैनेट हैं, नौ प्लैनेट हैं, नौ प्लैनेट कौन कौन से हैं, नौ प्लैनेट हैं, अगर हम starting with sun तो sun या लाल किताब के इसाब से शुरू करोगे तो जुपीटर सबसे पहले लो लोगे है न देन जुपीटर, जुपीटर के बाद sun sun के बाद moon moon के बाद venus, venus के बाद mars, mars के बाद mercury, mercury के बाद saturn, उसके बाद राहू, उसके बाद के तू, लाल किताब के अंदर actually sequence कुछ इस टाइप से चलती है तो ये 9 गरहे हैं ये 9 गरहे अलग-अलग चीजों को represent करते हैं, और ये 12 घर भी अलग-अलग चीजों को represent करते हैं ठीक है although मैं आपको एक वीडियो अलग से पहले जो शुरुआत करूँगा, वो इनी सब बातों से करूँगा कि कौन सी चीज किस प्लैनेट को represent करते हैं, तो मैं एक-एक प्लैनेट लूँगा, है न, और कुछ हाउस के बारे में बताऊँगा मैं आपको कि एक हाउस के बारे में कि जिस हाउस को वो represent करता होगा और एक चीज मैं बताऊँगा उस प्लैनेट से लेट, लेकिन मैं शुरुआत फिर भी जुपीटर से ही करूँगा, जुपीटर दूसरा क्योंकि लाल किताब में हमेशा जो शुरुआत होती है जुपीटर से होती है, ठीक है तो गुरु जुपीटर जिसको कि लाल किताब के अंदर बबर शेर माना गया, कि लाल किताब के अंदर जुपीटर बोला गया, जुपीटर जो है वो बबर शेर है जुपीटर बेसिकली धर्म का कारक है जुपीटर गुरु है, वाक्के ही गुरु है जुपीटर ऐसा गुरू है जो मतलब जिसका जो knowledge level है न वो बहुत ज़्यादा high है मतलब उसके पास wisdom है insight का कारक है जुपीटर खाना नंबर दो जुपीटर का पक्का घर है मैं अभी खाना नंबर दो पर बाद में आऊँगा मैं उसके बारे भी बताऊँगा लेकिन क्योंकि शुरुआच जुपीटर से करनी है अचलिए जुपीटर आपको पहले बता रहा हूँ ठीक है जुपीटर किस चीज को रिपर्जेंट करता है लाल किताब के अंदर जुपीटर रिपर्जेंट करता है दादा जी को जुपीटर रिपर्जेंट करता है ग्रेंट फादर जुपीटर रिपर्जेंट करता है गुरु टीचर या जिसको आप गुरु मानते हो वो गुरु जुपीटर को लाल किताब में जगा जगा बोला गया हवा से compare गया हवा जुपीटर हवा है आपके घर में हवा आने की जगा जुपीटर है मनला हवा आने की जगा मनला जहां पर आपकी कुंडली में जुपीटर लिखा हुआ है उस जगा पर आपके घर के अंदर हवा आने की जगा होगी यानि कि वहाँ पर कोई दर्वाजा, खेड़की रोशंदान जरूर होगा उस जगाँ पर आपके घर के अंदर ठीक है जुपीटर बुजुरग लोगों को भी रिप्रेजन्ट करता है पीपल के पेड़ को भी रिप्रेजन्ट करता है धर्मस्तान को भी रिप्रेजेंट करता है गरुड को भी, सुनार को भी और सोने को भी ठीक है, तो धर्मस्तान मतलब की मंदेर, मजजद, गुर्द्वारा ये सब जुपीटर की केटिगरी के अंदर आते हैं, इन सब को जुपीटर ही माना जाएगा, ठीक है, ऐसी पेड़ों के अंदर, पीपल का पेड़, अगर आपके घर के बाहर, मतलब घर के अंदर नहीं घर के बाहर, कहीं आमने सामने, अगर कोई पीपल का पेड़ है, और वो बहुत बढ़िया है फल, फूलाव पेड़ है, बिल्कुल हराब हरा पीपल का पेड है तो इसका मतलब ये एक निशानी है जो बताती है कि आपका जुपीटर अच्छा हो सकता है और वहीं पर अगर कोई बिल्कुल सूखावा पीपल का पेड है तो वो बताती है कि आपका जुपीटर खराब हो सकता है क्योंकि आप ऐसी जगा परो अगर आपके घर के पास ऐसा धर्मस्तान है जो कि बहुत अच्छा है तो आपके जुपीटर की ताकत को दिखाता है वहीं पर अगर कोई उजड़ावा धर्मस्तान है तो यह भी दिखा देगा कि आपके जुपीटर के उपर उसका प्रभाव सही नहीं है या जुपीटर सही नहीं है रिजल्ट देने में क्योंकि वहाँ पर एक धर्मस्तान है जो उजड़ा हुआ है ऐसे बहुत सारे चीज़े आएंगी अभी बाकी जुपीटर को बहुत सारी चीज़ों के अंदर और देखा गया जैसे की नॉलेज जुपीटर है वेद, स्टोर्ड मनी, गुद डीड्स फिलोसफर, गाइड, कंसल्टेंट, स्पिरिच्चुल एड्यूकेशन, एस्ट्रलाजर टेंपल के अंदर ट्रस्टी, कैशियर, सिंपथी आपके दिल में हमदर्द टीचिंग्स फैट इन यूर बाड़ी ठीक है, बड़ा पेड जो भी जी जुरूस्यादा बड़ी है, उसको भी अस्ट्रलोजी के अंदर जुपीटर माना गया मैं इसमेल, especially लाल किताब नहीं, कुछ एस्ट्रलोजी के हिजाब से भी आपको चीज़ें बतारों, basic क्योंकि जर्नल एस्ट्रलोजी का प्रस्पेक्टिव रहता है elephant is Jupiter क्योंकि elephant बड़ा है, तो जो भी चीज़ हुज है बड़ी है, वो Jupiter को represent करती है लाल किताब में, हलाकि elephant जो है, वो राहू को लिया गया कि राहू जो है, वो हती है है न, तो कही न कहीं यह थोड़ा सा contradiction रहता है, क्योंकि कई जगा, जो है, elephant Jupiter की category के अंदर आता है, उसको Jupiter लिया जाता है, लाल किताब उसको majorly राहू की category में रखती है, similarly law courts यह भी जो है, Jupiter की category के अंदर आते हैं, ठीक है न, तो यह सारी चीजें जो है इसको हम Jupiter की category की चीज मनेंगे, तो यह Jupiter से इनका direct लेना देना है, अगर अभी वैसे ऐसी में कोई बात बोल जिसके अंदर की हमें कोई चीज समझ में ना आए या हमें कोई दिक्कत आए, लेकिन अगर बाईचांस आपको कोई चीज ऐसी है जो समझ में ना आए किसी particular time पर तो आप अपना हाथ खड़ा करतीजएगा मैं कोशिश करूँगा कि आपको उसी वक्त आनसर करतीओ और ताकि आपको दिक्कत ना हो तो ऐसे अगर कोई वैचांस कोई चीज ऐसी हो जो कि दिमाग में बहुत खलबली वैसे तो इसमें कुछ ही नहीं ऐसा जो कि मैं ऐसे कुछ आपको कोई बात बोलूगा प्लैनेट किन किन चीजों को रेप्रेजेंट करता है लाल किताब के हिसाब से यह चार्ट बनाना अभी नहीं सिखा आपको वीडियो दे दूगा जिसके अंदर चार्ट बनाना आप सब सीख जाओगे उसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है इसके अंदर जो नहीं आएगी समझ में, है ना, थोड़ा सा समय लगता है हर चीज को, थोड़ा समय दोगे न, एक दो क्लास के बाद वैसे बिलकुल स्ट्रीम लाइन हो जाएगा बस, उसके बाद उसके ये जो PDF है ये दे दूँगा आपको, तैंक यू सर्ट, नहीं दो लिखना पड़ेगा इसलिए, कोई बात, as it is मिल जाएगा, तैंक यू सर्ट, ओके, तो पहली चीज जो यहाँ पर आती है, वो कुछ इस तरीके से होती है, हम यहाँ पर बात करें, जुबीटर की, अब मैं एक-एक करके एक-एक खाने को लूँगा, मैं शुरुआज जुपीटर से करना चाहता था, मैं एक-एक करके एक-एक खाने को भी लूँगा, एक-एक प्लैनेट को भी लूँगा, लेकिन पहले दूसरा प्लैनेट, और पहले घर का, actually पहला घर जो है वो सूरिय का पक्का घर माना जाता है तो उस हिसाब से भी इसको देखते है तो सूरिय का पक्का घर माना गया है इसको पहले घर को और पहला घर के अंदर सूरिय के है मतलब सूरिय सबसे बहले जाने सूरिय के है तो सूरिय को बुला गया पिता सूरिय जो है वो शेर है जैसे जुपीटर बबर शेर है मतब तीन टाइप के अलग-अलग शेर आते हैं लेकिन एक जो जुपीटर है वो बबर शेर है सूरिय जो है वो शेर है कोई अफसर आपका बॉस है ना अपने अफसर से नहीं बन रही होती है, अपने बॉस से टेंशन होती है, अपने बॉस से लड़ाई जगड़ा हो रहा है, अपने बॉस से दिक्कत है, है ना, ऐसे लोग अगर सूरिय अपना ठीक कर लें, तो बॉस के साथ दिक्कत, खतम हो जाएगी, मतलब जो लड़ाई दिक्कत हो जाएगी, और ठीक कर लोगे तो दिक्कत हो जाएगी, मतलब इतना असान है मतलब जब समझोगे ना तो लगेगा यार इतनी असान चीज़ है और उपाये काम करते हैं बिल्कुल, as it is, बिल्कुल मतलब वो बंदा बोलेगा आएक दिन उसकी दिक्कत हो जाएगी, अगले दिन वो बॉस पता चलेगा और यार वो कुछ बोली, ना बॉस कहारा है, सब ठीक है, यार कोई बात ने चलत काम करते हूँ अपना, कोई टेंशन नहीं है है ना सूर्य बोला गया लाल मूवले बंदर को, लाल तंबा बुआ का बेटा जन्रल एस्ट्रलोजी के अंदर बहुत सारी चीज़ें सूर्य को रिपर्जेंट करती है जैसे फादर, पेशन्स, करेज, टेबलेट्स, पावर है ना, लाइट, किंक, राजा जो है वो सूर्य है है ना, राज दरबार सूर्य को रिपर्जेंट करता है बॉस, हार्ट, दिल, स्टमक, बाल्डनेस, पेन, ग्रॉसरी, वीट यहूं जो होता है वो किसी कंपनी के मैनेजिंग डिरेक्टर, डिरेक्टर, कैप्टेन किसी डवर्मेंट का सिंबल, यानि के एम्बलम जो होते हैं, जैसे कि हम बोलते हैं, आशो का पिलर रख दो नॉर्थ वेस्ट के अंदर तो यह जो एम्बलम होते हैं, यह सूर्य को रिपर्जेंट करते हैं, गोल्ड माइन्स, स्पोर्ट्स, बैटिंग, फंक्शनिंग, इन दी फील्ड ओफ इंडिजीनियस मैडिसन्स, गोल्ड ओर्नमेंट्स, वूल, वूलन प्रडॉडक्ट, ट्रेडिंग, स्पोर्स को पल्स है ना, एड्वाइजर्स इन लीगल मैटर्स, यह भी सूर्य को रिपर्जेंट करते हैं, सूर्य का पक्का घर है खाना नंबर एक, तो यह जो खाना नंबर एक है, लाल किताब के अंदर, ठीक है ना, खाना नंबर एक, अगर हम जननल सिर्फ एस्ट्रोजी की बात करें, जन खाना नमबर एक रिपर्जेंट करता है आपको खुद को पहला हाउस यह जो आप नीचे यह बनावा देख रहे हो ना आपको जनम पत्री नीचे दिखाई दे रहे होगी यह यह वाला हिस्सा यह खाना नमबर एक है यह खाना नमबर एक रिपर्जेंट करता है खुद को बॉ बोलती है कि ये आपकी हैसियत को डिसाइड गरता है पहला घर पहले घर के अंदर बैठावा ग्रह राजा होता है पहले घर में बैठावा ग्रह ऐसा है जैसे तक्त पे राजा बैठावा है मतलब इसका मतलब पहले घर में बैठे वे गरह की इंपोर्टेंस बहुत ज़ादा है वो आपकी जनमपत्री के अंदर राजा है लाल किताब ये बोलती है कि बही ये जो पहला घर है न उससे हम सुभाव तो पकड़ रहे हैं लेकिन उसके अंदर जो कुछ करने की भूक है न वो भी पहले घर से रिपर्जेंट होती है आदमी दूसरों के साथ कैसा विवहार रखेगा मतलब क्या वो किसी की हेल्प करेगा हेल्पिंग नेचर होगी बड़ा प्रोपकारी टाइप होगा या वो रूड हो जाएगा एकदम या बहुत गुस्से वाला होगा ये चीज कौन डिसाइड गरेगा ये पहला गर डिसाइड गरेगा मैं लाल किताब के पॉइंट आउइस से बता रहा हूँ अस्ट्रों जी अंदर वो बहुत अलग-अलग पॉइंट आउफ यू आते हैं लेकिन लाल किताब के पॉइंट आउफ यू एकदम थोड़े से डिफरेंट है ये ये भी बताता है कि आदमी बिल्कुल अल्ट्रा मॉडरन टाइप चीजों के उपर चलने के लिए तयार होगा या उसको लगयागी यार पुराने रीती रिवाज माईने रखते हैं जिन्दगी के अंदर पहला भाव हमारी उम्र का पहला हिस्सा भी है जैसे कि हम बोलें ना बच्पन का टाइम ऐसा कुछ ठीक है ना तो यानि कि ये हमारी उम्र का वो इस्सा है जो शुरुवाती दोर है पहले घर से बहुत सारी चीजों को देखा जासा है जैसे कि पहले घर में जुपीटर बैठा हुआ है तो हम बोलते हैं कि यह ऐसा सादू है है ना जो कि बादशा की तरह है मतलब कि बले ही वो मांगे भिक्षा लेकिन है राजा क्योंकि जुपीटर है जुपीटर बैठ गया जुपीटर सादू है और सादू कहां बैठ गया तक्त के ओपर जागे बैठ गया तो यह राजा है वो चाहे बले ही वो सादू है लेकिन सादू जैसा अरबाश्चा है वो उची गद्धी पे बैटा मतब उस बैक्ति को लालकितान उला इज़्जद जरूर मिलेगी भाई चाहे खाने के लिए पैजे हो ना हो इज़्जद पूरी मिलेगी क्योंगी जुपीटर है ठीक है ना तो इस तरीके से अलग-अलग चीज़ों को डिफाइन कराव यह सब चीज़े आएंगी आप जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे यह सब चीज़े आप देखते रहोगे हैं ना तो पहले घर का बहुत चीज़ों से संबंद आता है हेल्थ से बहुत क्लोजनेस है पहले घर की ठीक है ना पहले घर से हमारी बॉड़ी के उपर किस टाइप की मेडिसन रियक्ट करेंगी वो भी जाना जा सकता है यह एक अलग चीज़ है पहले घर के अंदर अगर शरीर की बात करें तो खास तोर से हमारा जो माथा है यह जो है यह पहले घर के अंदर आता है ठीक है ना खास तोर से तिल्ख लगाने की जग़ा ऐसी चीज़ और पहला घर हमारे प्रेजन टाइम को दिखाता है प्रेजन आज अभी ठीक है ना मतलब पिछले जनमों को नहीं, इस जनम में, वर्तमान, जो अब यह मारा करंट टाइम है, उसको दिखाता है पहले घर की इंपोर्टेंस बहुत जादा है क्योंकि मैंने बता है पहला घर और पहले घर में बैठावा ग्रह क्या हो गया, राजा हो गया तो भाई, राजा की इंपोर्टेंस बमेशा सबस्यादा रहेगी और राजा खुद सूर्य है तो यह सूर्य का पक्का घर है अब काल पुरुष की कुंडली के अंदर यहाँ पर राशी आती है, एरीज मतलब की मेश मेश राशी का मालिक मंगल है तो मंगल की इस घर के साथ ऐसोसियेशन है मेश राशी का मालिक कौन है? मंगल है तो मंगल की इस घर के साथ ऐसोसियेशन है काल पुरुष की कुंडली में मेश राशी आती है आपकी कुंडली में राशी कहीं पर भी हो पर पहले घर का संबंद मंगल के साथ सीधा हो गया बस लाल केता बोलती है आपका संबंद है पहले घर का मंगल के साथ बात खतम क्योंकि काल पुरुष की कुंडली के अंदर मेश राशी पहले घर में आती है ठीक है इसके बाद आता है दूसरा घर दूसरे घर पे अभी हमने देखा जुपीटर का पक्का घर है दूसरी राशी होती है टॉरस या व्रिश जो की शुक्र के अंडर आती है, शुक्र उसका लॉर्ड है है ना, लेकिन लाल किताब ने क्या बोला कि खाना नंबर दो जुपीटर का पक्का घर है जुपीटर के बारे में अभी हमने बात करी ठीक है, चर्चा करी कि जुपीटर क्या है, कैसे काम करता है दूसरा घर पैसे का बोला गया, एस्ट्रलोजी के अंदर धन भाव, पैसे का भाव लेकिन दूसरा घर लाल किताब कहती है, हमारी इज्जत का भी है हमारे मान सम्मान का है और मान सम्मान का direct connection पैसे से है देखो, शब्दों को समझना भहुत ज़रूरी है कि बहीं क्या किसी विक्ति का मान सम्मान पैसे के ओपर निरभर है काफी हद तक है आज की तारीक में नी, पुराने वक्तों से जायर सी बात है राज्य में पुराने वक्तों में चले जो राजा मारजाओं के टाइम में जो वेक्ती सबसे ज़्यादा पैसे वाला होगा उसकी इज़्जत होगी की नहीं होगी होगी बिल्कुल होगी क्या आज कोई वेक्ती बहुत ज़्यादा पैसे वाला है तो लोग उसकी इज़्जत करते हैं नहीं करते हैं आज जो वेक्ती सबसे ज़्यादा पैसे वाला है अगर वो कोई गलत काम भी कर दे तो बाद में फिर लोग उसकी इज़्जत करते हैं बस दो दिन के लिए गालियां देंगे फिर इज़त करने लग जाएंगे तो अल्टीमेटली पैसा आपके लिए इज़त मार्केट के अंदर क्रियेट करता है आज भी एक आदमी की मेंटलिटी होती है उसको कोई लेना देना नहीं है वो नॉर्मली सड़क पर चल रहा है लेकिन अगर उसके आजू-बाजू कोई मर्सेडीज चल रही होगी बीमड़ी चल रही होगी कोई और बड़ी गाड़ी चल रही होगी तो वो खुद बचाके चलाएगा कि मेरी गाड़ी उसके उपर टचना कर जाए मनलो वो Mercedes वाले को या BMW वाले को या जो कोई और उससे बड़ी गाड़ी होगी उसको उसको नहीं बचकर चलना कि ये मेरे को टककर मार देगा अब बाकी लोग बच रहोंगे कि हमारी गाड़ी इस पर न लग जाए आज भी अगर मानलो कोई बंदा आपके सामने एक डिड़ करोड की कार से उतरेगा न तो आप एकदम ध्यान से देखोगे कि भाई कौन बंदा उतरा है कोई बंदा सामने खड़ाओ को न उतर तो वैसी साई ड़ जाएगा कि यार कोई बड़ा आदमी है साई ड़ जाएगा मान सम्मान है पैसे से ठीक है न लेकिन यहाँ पर जो पैसा है न उसको ये बुला गया कि जो हमने मेहनत का कमाया हो जो हमने धर्म का कमाया हो धर्म का गर है दूसरा गर्म धर्म से जो सही तरीके से पैसा कमाया गया है उसका गर है जबकि अगर कोई रिश्वत लेकर या किसी गलत तरीके से जो पैसा कमाया गया उसका गर छटा है वो वाला पैसा नहीं है दूसरे धर वाला पैसा तो आप कहीं सोचो यार इससे दूसरे घर खराव है लेगिन पैसे बहुत है तो गलत पैसा वो छटे घर का है ठीक है न? पहला घर मैं बताना बुल गया लेकिन पहला घर East Direction को represent करता है First house represents East direction inลाल केताब पहला अगर east direction को represent करता है और second house जो होता है लाल किताब में वो नॉर्थ वेस्ट को represent करता है second house राशी नी house second house represent नॉर्थ वेस्ट आप कितने आशो और आम की जिंदगी जियोगे ये दूसरे घर से आता है आपकी food habits कैसी होंगी ये दूसरे घर से आता है जुपीटर का पक्का घर है ये और यहाँ पर शुक्र की राशी पढ़ती है ये दो अलग-अलग टाइब के गुरू हो गए जुपीटर का पक्का घर है दूसरा घर लाल-किताब ने बोला और राशी किसकी है शुक्र की शुक्र भी अपने आप में गुरू है न जुपीटर देवताओं का गुरू है शुक्र जो है असुनों का गुरू है तो कहीं न कहीं जो आपका अध्यात्मिक ग्यान है न उसका कारक भी है दूसरा घर गुरू का ग्यान है न तो गुरू का तो पक्का घर है और दूसरा जो उसका लॉड है वो शुक्र है और शुक्र के पास तो एकदम प्रेसाइज ग्यान है न मतलब कि एकदम मंतर अपने आप ठीक कर देंगे, जुपिटर को तो trust है, बहुत तो बिल्कुल भगवान के उपर है, बिल्कुल मन्तब जो कर दिया, ठीक है यार, बस हमारे दिल सच्चा होना चीए, बस ठीक है बस हर जगा भगवान है शुकर कहता है, भगवान भगवान लग बात है, लेकिन बाई, काम एकदम perfect होना चीए, अगर पूजा करनी है, तो मंतर एकदम सही होना चीए उच्चारण, टाइम एकदम correct होनी चीए मतला अगर बोला घी एक चम्मच डालना है, तो एक चम्मच डलना चीए शुकर वो है, जिसको पास बिल्कुल rule and regulation है, पूजा के परती, धर्म के परती, ज्यान के परती, बिल्कुल उसके अंदर कोई compromise नहीं, perfectness, ठीक है न, तो यहाँ पर, यह ज्यान का भी कारक हो गया, जो अध्यात्मिक कोई ज्यान है, उसका भी कारक हो गया, दूसरा घर फूड के लिए भी represent किया जाता है, पहले घर में बच्चा पैदा हुआ तो दूसरे घर में खाना, दूसरा घर फूड को भी relate करता है, फूड habits को भी relate करता है, ठीक है न, तो दूसरा घर, काफी ज़्यादा, जो है, माइने रखता है हमारे लिए, कही ना कही ऐसा बोला गया कि इस घर का जो संबंद है, वो past life से भी जुड़ जाता है, दूसरा घर, जो है, परिवार का है, ठीक है न, तो इस तरीके से, दूसरे घर के अंदर, काफी सारी चीजे आती है, ठीक है, तो ये, दूसरे घर के अंदर, अपनी मतलब काफी ज़्यादा importance है, और अगर body के अंदर हम बात करें, तो neck का जो हिस्सा है हमारा, वो second house, represent करता है, neck, इसलिए बहुत सारे उपाई में हम क्या बोल देते हैं कि, गले में chain डाल लो, इस चीज की chain डाल लो, गले में फलाना, धागे में ये वाला सिक्का डाल लो, क्योंकि second house, neck, जो होती है न, वो represent करती है second house, तो second house में किसी planet को डालने के लिए, हम गले के सारा लेते हैं, second house धर्मस्तान भी है, बताया थैना second house धर्मस्तान भी है, लाल किताब के साब से, तो धर्मस्तान का क्या मतलब है, कि जब भी कोई उपाए के अंदर हम बोलते हैं कि, ये फलानी चीज धर्मस्तान पे देयो, मंदिर में देयो, इधर देया हो, तो इसका मतलब है, आप second house के अंदर उसको पचा रहे हो, उस particular चीज़ को आप second house की तरफ ट्रांसफर कर रहे हो, तो second house neck और second house धर्मस्थान, इस तरीके से भी दूसरे गर, दूसरा गर ये वाला गर है न, जो लोग बिल्कुली मतलब नए हैं, उनके लिए इंडाउस होगा, राइट, ठीक है, मैं आपको वीडियो, एक दो वीडियो additional आपको डाल दूँगा, जो आपका website है, जहांपर आप वीडियो देख पाते हो, recording सारी, वहाँ पर मैं आपको एक दो वीडियो अलग से डाल दूँगा, जिससे आपको जो basic astrology के अंदर कैसे जनम पर पाते हैं, तो दूसरा घर की यह सारी importance है, तो जाइर सी बात है, पैसे का घर है, तो पैसे की तो अपने आप में बहुत बड़ी importance है, ठीक है न, पैसे को तो कहीं पही ignore ही नहीं किया जा सकता, अब आते हैं, तीसरे घर पर, तो तीसरे घर के लिए मेरे को थोड़ा सा jump मेरे को जाना पड़ेका, मार्स के ऊपर मैं, मार्स के ऊपर क्यों जा रहा हूँ, क्योंकि तीसरे घर मैर्स का है, पक्ता घर, मंघल का, मार्स जो है न, commander-in-chief, фauji, army person, कोई भी वर्दी वाला बंदा, कोई भी वर्दी वाला बंदा, वो मार्स से रिपर्जेंट होते हैं, जिससे काटा जा सकता है जिसे चुबोया जा सकता है जो शार्फ आपजेक्ट है वो मार्स रिपस्टेट करता है चाकू, तलवार, सुई ऐसी कोई भी चीछ कोई भी हतियार लाल किताब के अंदर भाई को मार्स से रिपस्टेट कर है अगर आपके संबंद आपके भाई से ठीक रहेंगे तो आप चिंता मत करो मंगल आपको सही रिजल्ट देगा देखो कितनी अच्छी बात है एक जिंदगी में अच्छे रहने का फलसफा है यह कि अगर आपके सिर्फ भाई से अच्छे रिलेशन्शिप हूँ तो आपका मंगल बढ़ी है युद्ध के अंदर बोला गया कि मंगल विजय दिलाता है मंगल फाइटर है और दो कितनी अच्छी बात देखो कि रमायन के अंदर राम के साथ उनके भाई थे और रावन के साथ उसके भाईयों की नहीं थी बनी रावन के भाई उसके खिलाव हो गया तो जब मंगली हाथ से चला गया तो युद्ध क्या जीतेगा है न भगवान राम तो अपने भाई के उपर क्रोदेत नहीं हुए ना भगवान राम ने तो कभी कुछ नहीं बोला चाहे राज भी नहीं मिला बनवास भी मिल गया तो उनकी कोई दिक्कत थोड़ी थी भरत के साथ भाई भाई है देखो सब कुछ चिंज आने के बाद भाई भाई है यही चीज लाल किताब के अंदर एक बड़ी अच्छी चीज है गी यार देखो तुमारे भाई ने तुम्हार साथ गलत कर दिया तुम उसके साथ कुछ गलत मत करो तो चिंता मत करो तुम्हें फिर सब कुछ मिल जाएगा कई लोग कहते ना मेरे भाई ने मेरी प्रॉपर्टी ले ली मेरे भाई ने मिरसा दैजा कर दिया मेरे भाई ने वो गरज पालेके रखते हैं कि अब मैं तो जी उपने भाई को छोड़ूँगा नी मैं तो जी बात ही नहीं करता हमने तो जी उनके साह रिष्टा तोड़ दिया अरे तुम्हारे से एक मकान ले लिया भाई ने या बहुत सारी प्रॉपट्टी थी जादा शेर भाई ने ले लिया तुम रिष्टे तोड़ते फिर रहे हो भगवान राम को देखो सब कुछ ले लिया भाई ने फिर क्या हो गया फिर भी भाई भाई था ना अलाकि भाई ने नी लिया लेकिन एक इनसान तो यही समझेगा ना पॉसकी माता ने भाई लें पहिए पैर खैम ने लेके जो गवान चलिनी नामने कभी कोई गरज पाला अपने दिल में अपने पही के लिए नहीं कभी अपने भाई को कुछ बुरा बुला बुला नहीं अपने भाई के लिए तो प्यार था ना तो जो गया गया वो भी वप्पिस आ गया सब कुछ उसमें क्या हो गया ये ये तो हमारे जो गरंथ हैं वो सिखाते हैं न में और टेको बिल्कुल ठीक चीज लिखी वी है बिल्कुल की भाई जो ए रिप्रेस्ट करता है मार्स परो गरदे को इतना बड़ा युद एक व्यक्ती सिर्फ भाई की वज़े से आ रहा और दूसरा सिर्फ भाई की वज़े से जीता एक का भाई उसके खिलाफ था, एक का भाई उसके साथ था तो कभी भी अपने भाई के साथ अपने रिलेशन्शिप मत खराब करो छोटी मुटी प्रॉपर्टी, छोटा मुटा पैसा, ये कोई माईने नी रखते है अगर आप कोई दिक्कत नहीं पालोगे अपने दिल में, भाई कैसा भी है, आपने दिक्कत नहीं पाली ना तो आपका मंगल तो ठीक रहेगा, भाई की भाई जाने जो आपके साथ गलत करेगा, वो तो अपने अपना गरह खराब करेगा आपको कोई खराब करने के जुरूत नहीं है तो जिनके भाई साथ थे उनकी जिंदगी सही रही और जिनोंने अपने भाईयों के साथ गलत करा उन्होंने भुखता चाहे कौर वोने अपने भाईयों के साथ गलत करा तो उन्होंने भुखता युद्ध वही आरा जो भाईयों के खिलाफ गया है भाईयों के साथ ने तो इनसान को कहीं से कहीं पुचा दिया बगवान शरी कृष्ण के साथ उनके भाई हमेशा थे, कभी खिलाफ नहीं हुए तो कभी कोई उन्हें दिक्क्त आई? नहीं तो मंगल भाई है लाल किताब के साब से और अगर आपका भाई आपके साथ है अगर आपके अपने भाई के साथ रिलेशन्शिप अचे हैं भाई साथ नहीं भी है कोई बात नहीं लेकिन आप ने अपने भाई के साथ कभी कोई गलत नहीं गरा, आप अपने भाई के साथ हो, अपने भाई के खिलाफ कुछ ऐसा नहीं सोचा, उल्टा सीधा. तो आपका मंगल हमेशा ठीक रहेगा. मंगल ठीक रहेगा, तो मंगल कारिया जिंदगी में होते ही रहेंगे. और अगर भाई से लड़कर एक प्रॉपर्टी आदी ले भी ली, तो प्रॉपर्टी बरबाद होने में समय कितना लगता है इंसान का. जितने जोर लगाके, मुकदमे लड़के, जो किजी का सर तोड़के एक प्रॉपर्टी ले भी लोगे, तो वो जाने में कितना टाइम लगेगा? एक दिन अस्पिताल में एडविट होगे, डॉक्टर बिकवा देगा अगले दिन. अगर पता जल जाएगी आपके आपस प्रॉपर्टी है तो. मार्स हिरन है, हिरन रिप्रेजेंट गुड़ मार्स, वास्तु के अंदर रेमेडी रखते ना, ब्रास का हिरन, गुड़ मार्स. कहां रखोगे, वेस्ट के अंदर रखते हैं ना, वेस्ट 10,000 है, 10,000 के अंदर मार्स exalted होता है, exalted मतलब उच्चका होता है, वो भी बताऊंगा अगी, है ना. तो चीता, हिरन, ये सब मार्स की के अंदर आते हैं, सौफ, खाने वाली सौफ होती है, वो मार्स की के अंदर आती है, नीम का पेड, शहद, खांड, मीठी चीजें जादा तर, जो मीठा है, मिठाई वगेरा, ये मार्स की केटइए वह आते हैं, मीठा, कुछ भी मीठा है, मार्स की के अंदर आते हैं, तो नीम का पेड, शहद, खांड, सिंदूर, महावत, महावत बुला गया मार्स को, जो हाथी को अपने कंट्रोल में कर ले, हाथी कौन, राहू, तो राहु को कंट्रोल में करने वाला मार्स, महावथ, मार्स आपका करेज है, आपकी रगों में बहने वाला खून है, वास्तु के हिसाब से किचन है, मतलब की चूला जहां पर है, बर्नर, कोई भी ऐसा हॉट अबजेक्ट मार्स को रिपर्जेंट करते है, कोई भी चीज़ जो गरम कर देती है, वास्तु के हिसाब से बहुत सारी चीज़ें जो आप घर में रखते हो, जैसे माइक्रोवेव है, कोई हॉट प्लेट है, रेड कलर की चीज़ें मार्स को रिपर्जेंट करती है, फाइर एक्स्टिंग्विशर मार्स को रिपर्जेंट करता है, टूल्स मार्स को रिपर्जेंट करते हैं, वेपन्स मार्स को रिपर्जेंट करते हैं, अगर आपका शादी के अलावा कहीं अफेयर है, तो वो भी मार्स को रिपर्जेंट करता है, कमिट्मेंट्स मार्स को रिपर्जेंट करती है इन्वल्टर मार्स को रिपर्जेंट करता है फैमिली ओफ रेड कलर मार्स को रिपर्जेंट करती है सरजन मार्स को रिपर्जेंट करता है जो सरजरी करता है डेंटिस्ट, एथलीट friction पैदा हो रहा है अगर किसी चीज़ के अंदर तो मार्स को represent करती है जो चीज़े friction के उपर base लोकर काम करती है वो चीज़े मार्स को represent करती है बड़ी बड़ी factory हो के अंदर कही ऐसी चीज़े होती है ये सब चीज़े कसाई engineer वर्दी में कोई भी परसन चाहे वो soldier है चाहे पुलिस वाला है ये लोग मार्स को represent करते है और लाल किताब में specially मार्स को एक और चीज़े के साथ जुड़ा गया है वो है आपका career आपके जो career है उसका जो कारक है वो मार्स है तीसरे घर की मिलकियत मार्स के पास है तीसरे घर का मालिक मार्स है पका घर है वो मार्स का हाला कि राशी के हिजाब से तीसरी राशी जो होती है वो जमिनाई होती है जिसका मालिक बुद्ध है तीसरी राशी जमिनाई होती है जिसका मालिक बुद्ध है लेकिन यहाँ पर मार्स का पक्का घर बोला गया लाल किताब में इसको और डिरेक्शन है तीसरे घर की साउथ दक्षिन की दिशा तीसरा घर है थर्ड हाउस इस साउथ डिरेक्शन according to लाल किताब ठीक है न तो यहाँ पर घर का मालिक बुद्ध है तीसरा घर in general communications रिलेट करता है चोटे भाई बैनों से भी रिलेट करता है और हमने क्या बोला भाई जो है वो मार्स है है ना अभी जो हमने बात करी तीसरा घर आपके प्राक्रम को भी दिखाता है तो यहाँ पर जो भी ऐसे ग्रह हैं लड़ने बिढ़ने वाले वो कई बर बड़ा अच्छा रिजल्ट देते हैं मंगल उन में से खोड़ एक है तीसरे घर का रिलेशन्शिप हमारे घर में रखे हुए जो अंदर समान रखा हुए ना अपने घर के अंदर उससे भी है हमारे घर के अंदर समान कैसा होगा उसकी क्वालिटी कैसी होगी यह कहीं न कहीं इस बात पर बात डिपेंड करता है या आपके घर तीसरा घर कैसा है ठीक है ना और अगर यहां पर अच्छे घर है ना तो आपके घर के अंदर जो समान है वह आराम वाला समान वह काफी ज़्यादा होगा और बुरे होंगे तो कम हो जाएगा मतलब इससे पता चलता है कि वह आपके घर के अंदर कितना आराम का समान है वो पताएगा कि तीसरे घर में ग्रैज को है वह अच्छे फल वाले हैं ठीक है न तो तीसरे घर के अंदर communication है भाई बैन है प्राकरम है आपका हमारे जो जिन्दगी है उसके अंदर जो जीवन में जिसको कहते है न उतार चड़ाओ जो आते है उसको भी बहुत हद तक तीसरा घर रिप्रेजेंट करता है ठीक है न इसको south बोला गया मैंने बता है लाल किताब के हिसाब से बोला गया कि यह south है तो south का जो main logic है कि यह south है तो क्यों है यह south तो south का main कारक है मंगल गरें खुद south की direction को रिप्रेजेंट करता है मंगल का पका गर है इसलिए बोला गया यह south को रिप्रेजेंट करता है लाल किताब के अंदर जैसे वास्तु में बहुत जगा आप मैंसे कई लोगों ने वास्तु सीखए तो बहुत जगा ऐसा बोला गया हर दिशा में दो द्वार शुब है हर दिशा में दो द्वार शुब है चाहे वो पूरू है चाहे उत्तर है चाहे दक्षण है चाहे पश्चे में लाल किताब में specially बोला गया कि दक्षण कि दिशा का जो घर है या द्वार है वो शुब नहीं है दक्षिन दिशागी तरफ का द्वार या घर आपके खराब मंगल को दिखाता है और उत्तर की तरफ का जो घर होता है उत्तर की जो फेसिंग का नौर्थ की फेसिंग का जो घर होता है अब इसमें एक बहुत अच्छी चीज निकल गया आती है देखो जो जो चीज दिखाई देती है न मतलब जो समझना है आपको जो ओवर आ पिरियोड अफ टाइम आप यह आप समझोगे तो पाइखो जाएगा बिना कोई उपाए करें क्योंकि लाल किता में सिंटम बोला गया कि बहुत नॉर्थ फेसिंग गर रिप्रेजेंट सॉथ फेसिंग अबैड मार्स तो बात ही घतम हो गई भाई नॉर्थ फेसिंग घर में जा बाँ जा करे रह ले एरां से tension free मजे की बात है बहुत बड़ी simple और खराब कब होगा कि वही south facing गर है और घर में गुस्ते ही kitchen है तो और खराब है mangal entrance पर kitchen बनी विया और खराब mangal है entrance पर ही घर के अब लाल किताब में क्या लिखा गया तंदूरो बटीो यह अब तंदूर बटी का जवाना गया ना पहले गाउंवाओं के अंदर तो तंदूर बटी होते थे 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 ना भई तो वही अगर entrance पही घुस्ते ही right में या left में तंदूर बटी बने वही तो बुरा माना गया अब तंदूर बटी नियुते kitchen तो होती है तो entrance पही घुस्ते ही अगर kitchen आ गई that means आपने और खराब कर लिया पहली बात तो south facing गर में रहा जानी अब पता चला south facing गर में भी entrance पही घुस्ते ही और kitchen आ गई तो यह लग करेला उपर से नीम चड़ा अब आपने double खराब कर लिया मामला आपना तो यह कितनी छोटी चीजी है मतलब छोटी सी चीजी है तो दिमाग में रखनी है बाई किसी का मंगल गराब है अब वो आपके पास आता है ऐस एक consultant आपको पूछता है जी मैं घर लेना चाहता हूँ straight away बोलो भाई north facing घर ले एक गराब माँ बैठे बैठाए ठीक हो गया उसका बिना कोई उपाए है ना उपाए की भी जूरत नहीं सीधे सीधी बात पता चले कि यह काम करना है तो यह जो चीजी है ना ऐसे आपको हर गराब का इलाज मिलेगा हर गराब का और बिल्कुल सीधा सीधा जो कि आपको शायद एक रुपया भी नहीं खर्च करना वैसी आप ट्रीट्मेंट कर लोगे हैं एक रुपया भी खर्च नहीं करना जन्रल जिंदगी में चलते फिरते जो आप किसी गराए का उपाए कर सकते अपनी कुनली के साब से जहां वो मजूद है ये नहीं है कि हमें कोई ऐसे उपाए ही करने है यहांपर कोई बौट जी जाकर हमें पता नहीं शम्शान घाट को खोद कर वहाँ की मिट्टी ले करानी है और अपने घर के अंदर उसमें पौदा लगाने है और ये करना है वो करना है ऐसे नहीं बहुत चोटे-चोटे उपाए, simple, very simple आप किसी को guide कर दोगे न, वो पूरी life के लिए उसके लिए ठीक रहेगा और इसलिए वास्तु के अंदर कई जो लाल किताब के अंदर चीजे बताई गई जैसे अभी हम यह जो course है, इसके अंदर तो सभी चीजे included हैं मतलब तो complete course है, तो हम आपको इसके अंदर जो इसका वास्तु है लाल किताब का वो भी हमें complete सिखाएंगे तो लाल किताब के वास्तु के अंदर ऐसी बहुत सारी चीजें बताई गई जो कि अगर वो चीजे ठीक कर लो तो वैसे ही आप पार लग जाओगे मतलब एक घरी उसी आप से थोड़ा बहुत ठीक कर लिया जाए ना तो वो वैसी बंदे के वो जिंदिगी में वैसे दिक्कत नहीं आने वाली है, फिर वो clear है उसका मामला तीसरा घर लेन देन का भी है तीसरा घर कहीं न कहीं लड़ाई जगडे को भी रिप्रेजेंट करता है तीसरा घर को मैदाने जंग भी बूला गया है ना तो ये कुछ चीजे तीसरे घर से आई देखो, एस्टरलोजी में आठमा घर, मिर्तियू का घर माना गया ठीक है, आठमा घर, मिर्तियू का घर माना गया लेकिन तीसरे घर का भी वहाँ पर एक रोल माना गया क्योंकि ये आठमे घर से आठमा घर है आठमे घर से आठमा घर, तो मतलब एक, जैसे होता न कि अगर entrance और exit point की बात करें तो तीसरा और आठमा कुछ-कुछ ऐसे है, entrance, exit, entrance, exit आप भार जाते हो, फिर अंदर आते हो, फिर बार जाते हो, फिर अंदर आते हो entrance, exit है ये, तो तीसरे घर का रोल है तो वहाँ पर भी relate करता है आखरी वक्त को represent करता है तीसरा घर अगर तीसरे घर में आपके अच्छे ग्रह बैठे हूँ अभी ये सब आप सीखोगे, अच्छे ग्रह बुरे ग्रह सब समझ जाएगा अगर अच्छे ग्रह हूँ, शुब ग्रह हूँ तो घर के अंदर अगर आप कोई फल वाले पेड़ पोदे लगाओगे ना तो आपको बहुत अच्छा रजल्ट देंगे बहुत अच्छा रजल्ट देंगे ठीक है ना और अगर मानलो खराब है तो घर के अंदर अगर ऐसे पोदे हूँगे ने जिनमें कोई फल लगता होगा तो आपको बहुत नुकसान उठाना पड़ेगा तो तीसरे घर का काफी चीजों के साथ नाता है तीसरे घर को अगर हम बाडी के साथ से देखेंगे तो जो हमारे कंदे हैं, हमारे बाजू हैं तीसरे घर उनका कारक है हमारे कंदो का हमारे बाजूओं का कारक है ठीक है ना? क्योंकि देखो क्यूं है बई कारकist कर हैं बहुत सारे चीजेंने हमने बोला है मंगल रिपरेजेंट गरता है ठीक है जी लडायी जगडए का भी कारक है यह गर अच्छा बही लडाई जगड़ा होगा जैसे यह कोई बिग बोस के घर की लडाई जोड़ी है जहां पर आप किसी को हाथ नहीं लगा सकते सब गालिया ही देंगे यह दूसरे को लडाई जगड़ा यह जहां पर हातों की जुरूरत है लड़ाई जगड़े हातों से होते है ताकत कहां से दिखाई देती है आपकी हातों से लड़ाई पुराने वक्तों में लड़ी जाए लड़ाई आज के वक्त में लड़ी जाए लड़ाई में हमेशा एकी वात बुली आती है कि जिसके बाजुओं में टाकत होगी वो जीतेगा बाजु, तीसरा गर है आपके बाजु तो लाल किताब ने बोला बाजु है ये, बाजु हमारे क्योंकि लड़ाई से रिलेशन्शिप है न, तो तीसरा गर बाजु बाजुओं में टाकत होनी चाहिए पहले लोग तलवार से लड़ते थे तब भी आपको बाजुओं में टाकत चाहिए आज बली आप कोई मशीन गन चला लो, कोई पिस्टॉल चला लो राइफल चला लो, चलेगी तो हाथ से चलेगी लड़ाई तो हाथों से लड़की होती है न, आखों की पलकें, वो भी तीसरे घर की केटेगरी में बताईगी लाल किताब के साब से ठीक है कई बार bloods related problem भी तीसरे घर से आती है ठीक है न और तीसरा घर हमारी जवानी को दर्शात है ठीक है न, तीसरा घर हमारी जवानी को दर्शात है तो तीसरे घर का अपना एक अच्छा खासा रोल है इसके बाद आता है चौथा घर चौथा घर जो है न, वो basically चंद्रमा है चौथा घर का मालिक वैसे भी चंद्रमा है चौथी राशी का मालिक और यहां पर लाल किताब में इसको चंद्रमा का पक्का घर बोला गया चंद्रमा रिप्रजेंट करता है घोडे, जैसे आप सफेद घोडे लगाते हैं न, वास्तु के अंदर घोडे, कुवाँ, तलाब जमीन के नीचे का पानी, बारिश का पानी चकोर, चावल दूद, चांदी, मोती, मा गाए वैसे शुक्र की कैटेगरी में आती है लेकिन सफेद गाए को कई बार हम चंद्रमा से तुलना करते हैं लेकिन गाए नॉर्मली शुक्र की कैटेगरी में आती है इसलिए मैंने लिखा वायो शुक्र की काटेगर, कोई farmhouse वगरा है, captain of the ship, मच्छवारे, आपकी भावनाएं, आपकी मानसिक समस्याएं, ठीक है ना, breast related problem, तो ये सब चंदरमा की केटेगरी में आने आली चीज है, चौथा घर, सुख भाव है, चौथा घर, सुख भाव है, तो चौथा घर, चौथे घर का मतलब समझना है, सब लोग ये वाला घर, चौथा घर, अगर आपके पास जर्म मतले हैं, इसकी बात हो लिए इस वाग, तो चौथा घर, इसका मालिक चंदर मैं, चौथा घर माता को रिपर्जेंट करता है, प्रॉपर्टी को रिपर्जेंट करता है, रियल स्टेट, आपकी प्रॉपर्टी को रिपर्जेंट करता है, गाडियों को रिपर्जेंट करता है, आपकी आ यह सब चौथे घर से सुख साधन रिप्रेजेंट होते हैं कुण्डली का चौथा घर घर में पानी रखने की जगह है मन की शामती को चौथे घर से देखा जाएगा यह जो लाइफ का फेज है ना पच्चिस से पचास वाला एक्चुली यह फेज है चौथा घर चौथे घर की जो दिशा है वो है नॉर्थीस्ट चौथा घर दिखाता है नॉर्थीस्ट को ठीक है ना जुपीटर एक्शॉल्टेड होता है यहाँ पर जुपीटर नॉर्थीस्ट का कारक है तो चौथा घर लाल किताब के हिसाब से नॉर्थीस्ट को दिखाता है चौथे घर का रिलेशन्शिप कपड़े के काम से भी होता है ठीक है जैसे ऐसे आगे चलेंगे बहुत सारी चीज़े आएंगी यह हमारी जो किसी भी तरीके से जो इंकम होगी उसके सोर्सिस को भी चौथा घर रेपरेजेंट करता है यह मैं लाल किताब के हिसाब से बचावाँ ना कुछ चीज़ें जनरल इस्ट्रोलोजी से थोड़ी सी इदर उदर जाएंगी क्योंकि कुछ चीज़ें इसमें लाल किताब के हिसाब से मैं आपको समझा रहा हूँ लाल किताब में किस-किस बात को इसमें बोला गया या मदर की जो हेल्थ है उसके उपर बुरा असर पड़ता है अगर मालो राहू, वीनस इस टाइब से कॉम्बिनेशन क्रियेट कर रहे हो या राहू तो भी मदर के उपर इसका अच्छा असर नहीं पड़ता उनकी health के उपर इसका अच्छा आसर नहीं पड़ता ठीक है ना इस तरीके से भी इसको देखा जाता है पानी में रहले वाले प्रानी भी जो हैं वो चौथे घर के अंदर आ जाते हैं ठीक है ना चंदरमा को लाल किताब में सफेद घोडा दरियाई घोडा ऐसे भी बोला गया चौथा घर लक्ष्मी स्थान भी है जो रस वाले पौधे होते हैं उनका कारक भी चौथा घर माना गया है ठीक है ना रस वाले रस मतलब जिनके अंदर से रस टपकता है फल तो बहुत तरह के होते हैं फल अलग लग तरीके के हो सकते हैं पर कई फल ऐसे होते हैं कि जिनके अंदर कोई रस नहीं होता वो नहीं आएंगे इस कटिन रस वाले जिनके अंदर रस होता है तो रस वाले जो फल होते हैं उनका कारक भी चौथा घर गोला गया है ठीक है ना और इसका संबंद एक और चीज से है लाल किताब के हिसाब से पिछले जनम से हम क्या लेकर आए है अपने साथ है ना पिछले जनम से हम क्या लेकर आए है अपने साथ जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी मुठी बंद होती है उसका हाथ बंध होता है बच्चे का बच्चे का इसाफ से बंध मुठी का गहर है तो कभी कबार आईसा आप सुना होगा कभी आपने की बच्चा ना मुठी बंध रखता है शुरूर अपनी, खोलता नहीं है, धिरी-धिरी-धिरी खोलता है तो वो जो अपनी past life से लेकर आया ना, वो है उसकी मुठी के अंदर तो ये जो चौता है घर है ना, इसका संबंद उससे है, उस बंद मुठी से है इसका संबंद है, जो आप पीछे से लेकर आया हो, अपने साथ, उससे इसका संबंद है ठीक है ना, और जाहिर सी बात है क्योंकि चंदरमा का घर है तो रात से भी इसका संबंद है ठिक है न? तो चंद्रमा ये जो बंद मूठिके घाने है ना खाना नमबर 1, 4, 7, 10 1, 4, 7, 10 जो बिल्कुल सेंटर में आपको घर दिखरे न, 4 वो बंद मुठिके घर है उनको बंद मुठिके घर बोला गया 1, 4, 7, 10 को इसके बाद पांचवाँ घर आता है अभी पांचवाँ घर का जो पक्का घर है वो जुपीटर का है और वैसे पांचवाँ घर के अंदर सिंग राशी मानी जाती है लियो साइन और उसका मालिक सूर्य है तो सूर्य और जुपीटर के बारे में हम डिसकस कर चुके हैं इसको अलाद का घर बुला गया ये entertainment का घर बुला गया जन्नल उसमें love life का घर बुला गया लेकिन majorly अलाद अलाद का घर अगर direction की बात करेंगे तो पांचवा घर लाल किताब के अंदर बुला गया eastern wall जो आपके घर के अंदर पूर्व की दिवार है न वो पांचवा घर है eastern wall पूर्व की दिवार पांचवा घर है direction के हिसाब से ठीक है ना इसका use आएगा भी और remedy करते वक्त इसका काफी use होगा जब हम astro और लाल किताब के वास्तू को mix करके remedy करेंगे तो फिर इसका use होगा ठीक है ना पांचवे घर का directions का जो मैं आभी आपके लिए बतारू तो ये east की जो wall होती है उसको represent करता है पूर्व की दिवार को है ना पूर्व की दिवार पर आप जब सूर्य टांगते हो ना तो कुछ-कुछ आपको अच्छे रिजल्ट मिलते है तो पहली बात तो मैंने क्या बताया था पहला घर पूर्व की दिशा है अब मैंने आपको बताया पांचवा घर पूर्व की दिवार है सन आप कहा टांगते हो पूर्व की दिवार पर तो इस्ट में भी टांगते हो, आप बोलते हो, हमने सन इस्ट में लगाया वास्तु की रेमेडी के साब से समझ रहे हूं ना, तो अगर उसको देखने पे आपको बदलता है अब आपको हमने बोला कि चौथा घर सुखों का कारक है, चंदरमा का घर है लाल किताब ने बोला नौर्थीस्ट है, तो अगर लाल किताब ने इसको नौर्थीस्ट बोला, तो अपन ये भी तो देखें कि जो traditional वास्तु हो क्या बोलता है कि North East के अंदर boring कराओ, North East के अंदर पानी का tank बनाओ underground North East के अंदर कुमा बनाओ North East के अंदर hand pump लगाओ तो चंदरमा की चीज पानी जो है वहीं पर ही आ रहे है ना, finally तो जो वास्तु के कई basic है ना वो आपको इसके अंदर जो भी कोई पढ़ाई लिखाई से related चीजें वो भी यहां पर आती है बच्चे से related चीजें यहां पर आती है ग्यान का स्थान है अगर East की वाल के साथ बैठ कर आप कोई ग्यान की बाते गरो या ग्यान वर्दक पुस्त के पड़ो कोई गरंत पड़ो तो उससे आपको फाइदा मिलता है ठीक है न उससे आपके लिए वो अच्छा है शुब है आपने बहुत बार सुना होगा ऐसा लोगों से करते वे East की तरफ face करके पुझा करनी चाहिए East की तरफ face करके पुझा करनी चाहिए कई लोग कहते है किस तरफ facing करूँ जी पुझा करते वक्त East की तरफ face कर ले भई है न कहां पड़ें जी बैठकर East में जाके पड़ा दे भई है न तो ग्यान की जगा भी इसको बोला गया पाँचमे घर को पाँचमे घर ग्यान का घर है ठीक है न छटा घर जो है वो बुध का पक्का घर है बुध भी है और को अनर उसके अंदर केतू भी है तो पहले हम यह देखते हैं कि बुध की क्या क्या चीज़े हैं बुध लाल किताब में बहुत matter करता है बुध इन जनर्रल बहुत matter करता है लाल किताब में तो specially बुध लाल किताब के हिसाब से बुध न बहुत शरारती है बुध क्या है न कि वो किसी भी गरह का रूपधार न कर सकता है आपकी कुंडली के अंदर आपको किसी भी गरह का result दे सकता है मैं अपना नहीं किसी भी गरह का तो इसलिए लाल किताब के अंदर मरकरी को बहुत specially मरकरी के खराब होने को बहुत खराब माना गया मतलब मरकरी बहुत खराब माना गया मतलब कि इस से ज़्यदा बुरा result देने वाला planet कोई नहीं हो सकता लाल किताब के अंदर जितने खराब ये गर सकता उतना शायद राओ भी नहीं गर सकता तो लाल किताब के अंदर बहन, बुवा, मौसी, बेटी जितने भी ये फिमेल रिलेशन्शिप है न आपके जिंदगी में वाइफ को और मदर को छोड़ के मैक्सिमम सभी और सास को छोड़ दो तो बाकी सभी रिलेशन्शिप मरकरी की केटेगरी में आते है है न, बहन, बुवा, मौसी, बेटी, ये सब जितने भी बर्ड्स हैं, किसी भी टाइप के कबूतर, चेडिया, ये वो सब सब के सब बर्ड्स जो हैं, वो मरकरी की केटेगरी के अंदर आ जाते हैं लगबग, लगबग, एक दो छोड़के, आप ओवर आ पिरिड़ टाइम समझाओ, बाकी बकरी, खास तोर पर, कोई भी चोड़े पत्तों वाले जो पेड़ पोदे हैं, वो मटका, मटके के बहुत सारे उपाई हैं, तो मटका जो है, वो मरकरी की केटेगरी में आता है, जो राउंड चीजें, मटका भी क्यों आता है, राउंड चीजें जो हैं, वो एक्चुली मरकरी को रिप्रेजेंट करती है, यह बात याद रखने, जैसे स्क्वेर चीजें जो हैं ज़्यादा तर, वो मार्स को रिप्रेजेंट करती है, लाल किताब में, आपके घर में जो स्क बांस का पेड़, हरा रंग, फिट करी, खिलोने, यह सब मर्करी वो रिपर्जेंट करते हैं मर्करी रिपर्जेंट करता है आपकी क्योम्मुनिकेशन स्किल टीचिंग, स्टुडिंग, राइटिंग, जगलरी, स्टेशनरी, पैन, एडिटर, रिपोर्टर, लंग्स, बैरिस्टर, जन्रलिस्ट, है ना स्किन डिजीज में भी मर्करी रोल है, वीनस का भी है नॉलेज, फोटो कॉपी, प्रिटर, किसी भी चीज को कॉपी करना, मिमिक करना, मिपमी क्री आर्टिस्ट, अलगे मर्स के अंदर दो चीजे खास होती है। मर्करी गोना बहुत जरूरी है कॉमेडियन के पास, अच्छा and second is Mars जहां पर एकदम होता है जो instant wit जिसको बोलते है न wit जादा बढ़ जाएगी अगर Mars होगा तो क्योंकि Mars के अंदर quickness है quick, instant, Mars एकदम जटके से काम करता है तो जैसे कई comedian ऐसे होता है जो कि आपने सामने से कुछ बोला है एकदम से उसने पलटके answer दिया एकदम तो महाँ पर वो Mercury और Mars एक साथ समल्लो काम कर रहे है तो ऐसे mathematician toys, keys tutor, green plant यह सारी चीज़ें जो है Mercury को represent करती है और Mercury बहुत importance रखता है लाल किताब के अंदर अगर positive side की बात देखी जाए तो शायद Jupiter सबस्यादा importance रखता है लाल किताब के अंदर क्योंकि Jupiter से ही शुरुआत होती है हर चीज़ की और अगर negative side पे जाओगे मतलब villainous character के अंदर जाओगे तो शायद Mercury सबस्यादा importance रखता है मतलब although Mercury के positive result है, बहुत अच्छे result है लेकिन जब गलत result देने पर आता है तो लाल किताब में शायद इस से ज़्यादा खतरनाक कोई planet नहीं है जिसको समझना भी मुश्किल है कि यह आपके उपर कैसे काम करेगा जब गलत result देने पर आएगा तो चटा घर जो है वैसे तो जन्रली एस्ट्रलोजी के हिजाब से चटा घर जो है वो जॉब को रिपर्जेंट करता है जॉब वर्क को रिपर्जेंट करता है एनिमीज को रिपर्जेंट करता है लाल किताब में बुला गया कि पताल का घर है चटा घर पताल का घर ठीक है न इसी लिए उपाये के समय छटे घर में बैठे हुए अगर अशुब ग्रह होते हैं छटे घर में तो हम उनकी चीजों को बोलते हैं जमीन में दबातो घर ही पतालगा है तो भई इस घर में कोई घर है शुब बैठा हुए दिक्कत दे रहे तो उसकी चीजों ले जागे जमीन में दबातो इस तरीगे से उपाये जो होते हैं वो कई बार किये जाते हैं उपाये का ख्याल इस तरीगे से किया जाते है लाग किता ठीक है न हमारे घर के अंदर अगर कोई basement है या हमारे घर के अंदर कोई ऐसा कोई तैक हाना सा बना हुआ है है न या ऐसी कोई जमीन के अंदर कुछ रखने की जगा बना रखी है तो कही ना कही वो छटे कार को represent करती है और अगर हम बात करें बॉडी के अंदर तो बॉडी के अंदर एक्चुली तो पैंक्रियाटिक एरिया है ये और लाल किताब में लाल किताब में पैंक्रियाज का कोई जिकर नहीं है मतलब basically लाल किताब के अंदर बुला कि चीजों को जो हजम करने की ताकत है ना वो कर डाइजेशन पावर है जब हम आप में से कई लोग एस्ट्रोगास तुछ क्लास कर रहे है जो दूसरी उसमें जब हम बोलते हैं तो हम बोलते हैं छटे राशी से ज़्यादा तर पैंक्रियाज वगरा को देखा जाता है चटी राशी और यहाँ पर मैंने बता है na कालपुरुष कुंडली है तो चटी राशी चटा गरी है तो यहाँ पर बोला गया चटा घर जो है ना आपके खाना जो आप खाते हो उसको जो हजम करने की ताकत है न वो है तो वो कहीं न कहीं हो ही है स्टमक का वो एरिया है आपके body के अंदर कोई भी तरह की जो heat generate हो जाती है internal या कई बार जिसको बोलते हैं खुशकी हो गई सरदी गर्मी हो गई ये सब चीजें जो हैं ये चटे घर से आ जाती है और चटा घर लाल किताब में बोला कि ये किसमत के अंदर आपकी गिरावट जो है उसको दिखाताए चटा घर किसमत के अंदर आपकी गिरावट को दिखाताए चटा घर काफी important है दुश्मनों का है न लेकिन साथ ही साथ ये हमारी ढलती हुई जवानी का भी घर है जब आदमी की जबानी खतम हो रही होते हैं इसको उसका घर बोला गया यानि कि यहां से बड़ापा शुरू होने लगता है हमारा छटे घर की डिरेक्शन है नॉर्थ वेरी इंपोर्टन वास्तु के इजाब से नॉर्थ डिरेक्शन इस वेरी इंपोर्टन आपका करियर नॉर्थ के ओपर डिपेंड करता है आपके पास opportunities नॉर्थ पर डिपेंड करती है आपके पास पैसा आना नॉर्थ पर डिपेंड करता है तो छटे घर का relationship है नॉर्थ डिरेक्शन के साथ 6th house is नॉर्थ डिरेक्शन अगर हम पेड़ पौदों की बात करें, तो जो हरी सब्जियां हैं, साग है जैसे, है न, ये सब जो है, नॉर्थ को रिपर्जेंट करते हैं, यह मतलब छटे गर को रिपर्जेंट करते हैं, ये सारी चीजे आती हैं यहाँ पर, फिर मरकरी जो है कही न कही नसों से जुड़ा हुआ है, बॉड़ी के अंदर मरकरी जो होता है, वो हमारी नसों का भी कारक है तो इसलिए इस घर का जो संबंद है, कहीं न कहीं हमारी नसों से भी जोड़ कर देखा जाता है उसको ठीक है न, तो ये चीजे हैं जो यहां से रेलेट करती है छटे घर किसे इसके बाद साथी साथ हम यहां पर केतु को भी ले लेते हैं क्योंकि केतु भी छटे घर को रिपरजेंट करता है तो केतु लाल किताब में बोला गया बच्चा शोटे बच्चे, बच्चा पैदा हो रहा है या मेल चाइल्ड नहीं होगा केतु सही रिजल्ट देगा बच्चा हो जाएगा बच्चे का मतलब ही लाल किताब में ज़्यादा तर मेल चाइल्ड से माना गया दूसरा यह कुट्टे का कारक कुट्टा, एनिमल्स के अंदर कुत्ता, तो केतु के ज़्यादा तर उपाए कुत्ते से related हो जाते हैं, कुत्ते को आप बैबिस्किट खिला दो, कुत्ते को आप तंदूर में लगी भी मीठी रोटी खिला दो, है ना केतु Emily, केतु Khan प्याज, लसन, तिल चुहा दो प्राइवेट पार्ट्स केतु की केटेगरी में आ जाते हैं इसलिए आपने कई बार सुना होगा कि भई अगर ग्रहन लग रहा है, चंदर ग्रहन और उसमें केतु है, चंदरमा के साथ तो भई, लसन भी बहादो बहादो, ले जाकर नारियल के साथ, तिल भी बहादो है न, ऐसा भी करते हैं, सफेद तिल काले तिल, लसन ये बहाने का उपायाता है जब चंदरमा के साथ केतु होता है, तो बोलते हैं, चंदरमा के साथ दिन, लसन, तिल काले और सफेद नारियल के साथ बहादो के साथ यह सब तो अभी खेर आप सीखोगे during the course के तू spirituality का कारक है occult science का भी कारक है foreign language का कारक है के तू basically बात कम करता है observer जादा है बहुत कम बात करना फकीरी टाइप है ना उसको कोई बखबख करने की खुए आदत नहीं stomach की element भी जो होती है केतु की विज़े से आती है speech के अंदर दिक्कत भी आती है वहां mercury और केतु दोने ही जिम्मेदार हो जाते हैं कही पर कोई काटेदार poisonous जो चीजे होती है पेड होते हैं उस टाइप के भी केतु की केटगरी में आ जाते हैं operation का भी कारक माना गया deafness का भी माना गया secret task का भी माना गया computer engineer वाली केटगरी भी आती है meditation भी केतु की केटगरी में आती है philosophy भी केतु की केटगरी के अंदर आती है ठीक है न? तो ये बहुत सारी चीजे केतु की केटेगरी में आती है केतु को अगर मजबूत करना हो न तो एक बहुत important चीज जो है वो है फकीरी वाला attitude चीजों के पीछे लालच को छोड़ना केतु को मजबूती देता है जब आपके अंदर वो जो attitude है फकीरों वाला हा जाएगा न कि चल यार किसी ने कर दिया तो भी ठीक और नहीं करा तो भी ठीक जाने दे वो जो फकीरी वाला attitude है न? वो केतु है फकीरी यह मतलब नहीं कि हमने कहीं जागे बिक्षा मांगनी है नहीं फकीरी भी एक attitude है मतलब कि भाई ठीक है कोई बात नहीं किसी ने हमारे काम कर दिया बहुत अच्छी बात है नहीं करा तो कोई दुश्मन ही नहीं है ठीक है यार बगवान उसका ही बला करे फकीर कैसे होते हैं पीर फकीर कभी किसी को ही पढ़ लो चाहे कभीरदाजी को पढ़ लो चाहे बाबा नानक के बारे में पढ़ लो आप बाबा नानक किसी गाउं में गए लोगों ने पत्थर मार दिये तो बोला भाई ठीक है भाई इनका बला करे बगवान यह लोग यहीं बसे रहें और गाओं में बहुत आदर सतकार हुआ किसी में तो भी भगवान बला करें इनका उनको लिए बोला कि उजड़ जाओ तो किसी ने पूचा जी जिन्होंने पत्थर मारे उनको तो बोला बसे रहो और जिन्होंने आपको खाना वाना खिलाया उनको आपने बोला कि भई तुम उजड़ जाओ तो उन्होंने बोला कि भई देगी ये उजड़ने के लाएगी है क्यों क्योंकि ये अच्छे लोग है ये जहां पे भी जाएंगे अच्छा ही भिलाएंगे तो अच्छे लोगों का एक जगे रहना सही नहीं है उनको तो दुनिया में फैल जाना चीए और जो बुरे थे जो पत्थर मार रहे थे उनको बोला भाई बसे रहो क्योंकि ये सारे बुरे लोग है ये अगर ही तुर्दर जाएंगे तो बुरा ही फिलाएंगे तो अच्छी बात है बुरा ही एक जगे ही रहे है ना आज की डेट में देखो ना दुनिया में कही कंट्री ऐसी है जो टेर्रिस्ट कंट्री है वहाँ से लोग कहीं पर भी जाएंगे वही काम करेंगे गलत भाई वहीं बैटे रो दूसरों को नुक्सान नहीं होगा वरना जिस कंट्री में उनके लोग घुज़ देंगे महाँ पर दिक्कती होगी और जो अच्छे लोग है वो जहां जाएंगे वो अच्छा ही बलाएंगे अब देखो इतने सारे सरदार जी लोग है कोई कैनेडा के अंदर है कहीं है आउस्ट्रेलिया में अदर है वो जी वहाँ पर भी लंगर लगा रहे है वहाँ पर भी लोग तरीफ कर रहे हैं कि यहाँ जी भाई साथ देख लो खाना खिलाते हैं जी सेवा करते हैं जी तो बाबा नानक वाली बात सही है कि भाई जो सही लोग है उजड़ जाओ अलग-अलग ज़ग पहुच जाओ अब इतने फॉरन लेंड में देखो जादा तर कितने लोग है पंजाबी हैं सरदार है वो वहाँ पर भी वैसे ही काम कर रहे है और जो जो कंट्री हैं जो आतंकवादी कंट्री है उन लोग कहते हैं भाई यह यही रहें बस कहीं न जाएं उनको लोग वीज़ा ही नहीं देना चाहते भाई हमारे देश में आई ही ना गड़बर करेंगे तो फकीर ही एक एटिटीट है भाई जिसने सही कर दिया तो ठीक गलत कर दिया तो ठीक कोई फरक नहीं बढ़ता तो जो फकीरी वाला एक पीटीट ही वो आदमी का कह्ieur सही करता है जब आदमी डूसर में देखो कितनी सही चीज़ है इसके लाल किताब के अंदर जो असली वो यह और —— ग्रह अपने आप ठीक हो जाते है जब बंदा ठीक हो जाएगा तो जब इन्सान सामने वाले से जलेगा नहीं जब सामने वाले से कोई दिल में ब्यर नहीं रखेगा हम ब्यर किस बात का रखते हैं? उसने मुझे ऐसे बोल दिया इसने मेरे साथ ऐसे कर दिया, इसने मेरे साथ ऐसे कर दिया उसने मेरे को ये नी दिया, उसने मेरे को वो नी करा उसने हमारी शादी में ये नी करा उसने हमें सगन नी कम डाला, उसने ये कर दिया तो वो जो बैर है न, उसमें फकीरी वाली भावना होनी चीए ठीक है जिसने कर दिया तो ठीक, जिसने नहीं करा तो भी ठीक, तब बंदे का केतु ठीक होता है, तब उसका केतु काम करता है, केतु आइसोलेशन की तरफ लेके जाता है, केतु सालवेशन की तरफ लेके जाता है, मोक्ष किसे मिलेगा, जो दुनियाबी चक्कर में गुसा र जब गये, तो मोक्ष कैसे मिलेगा किसी वेक्ति को, केतु मोक्ष का गएरा गया है, मोक्ष कब मिलेगा, भगवान बुद्ध को किसी से क्या फरक पड़ता था, एक फकीर वहले अटिटूड़ी तो था, और क्या था, किसी ने कुछ कह दिया, तो भी कोई फरक नहीं पट रहा isolation वो भावना है केतु इसलिए क्या बोलते हैं आपको जब भी course कराते हैं कभी भी चाहे वास्तु का course करा है आपको क्या बोला कि आप वास्तु करो astrology करो कुछ भी करो काम तब क्योंकि यह कारक है occult science का वास्तु astrology कुछ भी करते हो केतु कारक है कब ठीक होगा जब आपका intent ठीक होगा intent मतलब कि जो आपकी सोच है वो सही होगी ना तब आपकी चीज़े करम करेंगी तब आप सीख पाओगे सोच खराब हो गई तो करप्ट हो जाओगे मामला चला जाएगा अगर हम खाली इसलिए सीख रहे हैं कि हम लोगों से कैसे पैसा वसूल करेंगे कल को एस्ट्रलॉजर बन कर या कैसे हम लोगों से पैसा हजम कर जाएं ऐसे ट्रिक सीख लें हम तो intent खराब हो गया ना तो फिर यह चीज़ें किसी करम नहीं आएंगी लेकिन अगर हमारा intention यह रहेगी देको पैसा हर किसी ने कमाना है पैसा वो डॉक्टर भी कमा रहा है जो पेशन्ट का उल्टा सीधा इलाज कर रहा है जो उसको डरा रहा है कि तेरे को यह हो जाएगा यह हो जाएगा और उसको operation कर रहा है और पैसे वो डॉक्टर भी कमा रह जी दवाई भी देते मीचा रहें 50 रुपे शीजए है क्या वो पैसे नहीं कमा रे हैं और वो भी पैसा कमा रे हैं भाइसा बिमारी हो ना हो लिटा दो इसको डाल दो वेंटीलेटर पे और मर भी गयो तो भी वेंटीलेटर लगाए रṇको और पैसे बना लो तो पैसे तो दोनों कमा रहे हैं बढ़ फरक इसी चीज़ का है intent का उचो 50 रुपे ले रहे है फीस वो भी पैसे कमा रहे है ऐसा नहीं है नहीं कमा रहा इसके कोई मतलब नहीं है intent का फरक है उसके अंदर सेवा का भाव है उस बंदे के अंदर जो है एक गलत भाव है भाव का सही होना जरूरी है पैसे की इंपोर्टेंस नहीं है कि आप जादा लो या कम लो मैं तो कभी बोलता भी नहीं कि भाई आप कितने बैसे लो लेकिन intent तो अगर आप कुछ सीख रहे हो astrology सीख रहे हो वास्तू सीख रहे हो यह सब चीज़े सीख रहे हो आपका intent ठीक होना चीए intent यही होना चीए दूसरों का लाब बस बाकी सब चीज़े temporary है पैसे कम पैसे जादा यह तो एक situational चीज़े है आज ज़्यादा पैसे मंगोगे कोई नहीं देगा कल कम लेने लग जाओगे आज कम लोगे कल को बहुत आने लग जाएंगे तो ज़्यादा गर दोगे यह तो अलग बाते हैं intent सही होना जरूदी है के तू intent है और के तू ही आपकी जिंदगी के अंदर बहुत important है आपका अगर यह बिगड़ गया तो फिर क्या बचा फिर ऐसी धक्के खाते रह जाएगा आदमी तो इसलिए जो यह बड़ी सही एक जो philosophy दी है ना लाल किताब के अंदर की यह फकीरी का attribute अदर फकीरी बाला जो attitude है वो केतू है इसलिए क्या बोला कितू अगर पहले house में होगा और आदमी अगर ऐसी traveling job करेगा घूम घूम के काम करेगा पैसे कमा जाएगा फकीरों ने ऐसी तो एक जगह से दूसरी जगह दूसरी जगह दूसरी जगह ती जगह किसी को भी देख लो जितने भी पीर फकीर थे बड़े-बड़े चाहिए उसके अंदर आप बाबा नानक को ले लो चाहिए आप उसके अंदर गौतम बुद्ध को ले लो चाहिए किसी को भी जीजस क्राइस्ट भी अपनी जिंदगी में खूब बटके तो लालकिताब ने बताया कि भाई ये भटक कर jopp करेगा न तो पैसे कमाएगा तो चीजे एकदम सटीक हैं इसके बाद चटे घर के बादा सातवा घर सात्वा घर शुक्र का घर है सात्वा घर शुक्र का घर है Venus Venus लाल किताब में specially बोला गया स्त्री Wife, spouse Venus को मिट्टी भी बोला गया धूल मिट्टी, dust दही गये पराई इस्त्री आलू, देसी घी चरी, वो जो गये को खिलाते न, चरी जीमीकंद कामधेनू गये जो आप वास्तू की रेमेड़ी में भी रखते हो East, South, East के अंदर कामधेनू गये खेती बाड़ी कांसे का बरतन और शादी शुदा साली यह सब वीनस है वीनस रिप्रेजेंट करता है luxury beauty जितनी भी चीज़ों में luxury है जो भी कोई beautify करने की चीज़े है जो भी कोई designer चीज़े हैं, वो सारी वीनस की category में आती है शादी भी Venus की category की अदरात की है vehicles भी आते हैं, clothes jewelry curly hair curly hair, घुंगराले बाल अब कई लोग क्या करते हैं उनके घुंगराले बाल होते हैं वो क्या करते हैं, कहते हैं, straight करवाएंगे straight बाल straight कराने गए पता जला घर में कलेज हो गया क्यूं मैं वी मुपार कर लिया अब उसे लगा आज तो भई मैंने बाल कराये सीधे तो आज तो घर के अंदर उन्हीं की तारीफे पता जला गर पे जाता ही जगरा शुरू हो गया उसका समझ नहीं आ रहा आज तो मैं लग बहुत संदर रही हूँ लेकिन गर में एंट्री करते ही लडाईया हो गया क्योंकि वीनस गराब हो गया नैच्रली करली हेर जिसके हूँ उसका वीनस अच्छा ही माना जाएगा और लोग अपने जो घुंगराले बाल होते हैं उन्हें खराब कर लेते हैं सीधे करा करा के उसोसते हैं सीधे कराने पर हम अच्छे लगेंगे नहीं अच्छा जबकि पहले देखो पहले लोग क्या करते थे अपने hair curl करते थे पहले उल्टा था लोगों के बाल सीधे होते थे न लोग उनको घुंग्राले करते थे और शादी शुदा जिंदगियां उल्टा अच्छी थी लोग अपना venus ठीक करते थे सीधे बालों को घुंग्राला करके लड़कियां वो लगाती थी न, सर के उपर बैंज वो बालों को गुराला करने के लिए अब उल्टा हो गया, आप वो गुराले बाल सीधे करने लगे लोग, लड़ाई जगड़े बढ़गे करो के अंदर कि लोग अच्छा वीनस उसको खराब कर लेते हैं, लोग अच्छा कैसे हैं, वो खराब कर गया आतों वही देखो मैं पारलर गया, पच्चिस सो रवे दिये, वीनस खराब अच्छा अबना चेक करना, कितनी वार ऐसा होता है कि बंदा ये स्ट्रेट करा के आता है और गर में कलेश हो जाए कोई, तो चेक करना, कितनी वार ऐसा हुआ, कि कलेश वाजी हो जाए सीमन, स्पाम, सीड, ये सब वीनस को रिपरेजेंट करते हैं उत्पत्ती की चीजें, मतलब, देखो, कोई भी चीज जो किसी चीज से स्टार्ट हो रही है न, वो वीनस रिपरेजेंट करते हैं बीज से पेड बनता है स्पाम से इंसान बनता है यह चीज़े venus represent करता है जहां से उत्पत्ती हो रही है किसी चीज़ की flower हो गए designing हो गई discriminative ability यानि कि जो परख करने की शमता है आपकी किसी भी चीज़ के अंदर अच्छा बुरा सही गलत वो अच्छा बुरा सही गलत परखने की जो शमता है वो venus represent करता है अब यह समलो कि बाल सीधे कराने से क्या-क्या होगा आपकी अच्छा बुरा परखने की शमता भी कम होगी गलत decision लिलोगे इसका मतलब यह है है ना film industry stylish, interior decorator south east की direction venus represent करता है not seventh house नहीं बुला मैंने, मैंने बुला venus represent venus वहां का lord है लेकिन seventh house south east represent नहीं करता है seventh house represent करता है south west तो कितनी मजेगी बात है वास्तू के अंदर south west को क्या बुला गया relationship का कारक और venus क्या है relationship खुद husband और wife के relationship के अंदर जो सबसे बड़ी दिक्कत आती है तो हम south west की तरफ ध्यान डालते हैं अपना और venus खुद relationship है और लाल किताब में बोला गया सिर्फ लाल किताब में कि सात्वा घर south west है seventh house is south west इसलिए सात्वा घर के अंदर आप love birds लगाते हो जो कि venus और mercury दोनों को represent करते हैं birds अभी बोला पीछे mercury और love venus तो आप क्या करते हो south west के अंदर love birds लाते हैं और देखो 7 घर लाल किताब ने क्या बोला mercury और venus का घर है पकाघर astrology की कोई और form नहीं बोलती कि mercury और वीनस दोनों का गर है एक ही गमाना जाता है लेकिन लाल किताब बोलती है Mercury और वीनस दोनों गर है साथ होगर और आप क्या लगाते हो Lovebirds, Mercury प्लस वीनस तो जो भी आपकी कोई acting वगरा है, singing, painting कुछ भी इस टाइब की ये सब चीज़े, perfumes body parts के अंदर, kidney diabetes की problem आँखों की problem अच्छली आँखों से ज़्यादा आँखों की सुंदरता की problem जिससे आपकी आँखों की सुंदरता कम हो जाए वो skin disease का भी यहां पर role होता है Venus के खराब होने ज़र skin में भी problem आजाती है तो ये सारी चीज़े Venus represent करता है साथवाँ घर बहुत important है साथवाँ घर मतलब लाल किताब क्या हर जगा साथवे घर का सबसे पहला relationship तो हमारी शादी से ही है और शादी आपको पता है कितनी important है भी शादी अगर खराब हो गई तो समलो आपका जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा खराब हो गया और अगर सही हो गई तो समलो आपकी जिंदगी शादी के दिन से लेकर आपकी मृत्यू के दिन तक सही है मतलब if you have a good life partner तो आपकी जिंदगी जिस दिन आपकी शादी हुई तब से लेकर आपकी मृत्यू तक एकदम ठीक है और अगर life partner सही ना हो जिस दिन शादी हुई तो समलो आपस उसके बाद की जिंदगी मृत्यू की तरह ही है है ना तो life partner जो है वो बहुत importance रखता है है ना सात्मा घर partnership का है सात्मा घर हमारे life partner का भी है ठीक है ना तो यह चीजे जो है यहां से देखी जा सके सात्मा घर से ठीक है तो खास और से marriage को represent करता है यह गर इसके बाद आठमे घर के साथ शनी जुड़ जाता है मंगल के बारे में हम बात कर चुके है शनी को मैं दस्वें घर से relate करूँगा जब दस्वें घर पे आएंगे अभी नहीं करूँगा अभी मैं सिर्फ आठवें घर के बारे में बात करूँगा direction मैंने शायद आपको बता दी south west है जो 7th house है that is south west 8th house सबसे पहले direction की बात करने 8th house represents southern wall इसके बाद आठमे घर को ना हर जगा थोड़ा सा विपरीत परिस्थितियों से जोड़कर देखा गया मतलब की पहली बात तो इसको ऐसे बोला गया मृत्यूस्तान है एक general vedic astrology के हिसाब से वैसे ये occult science का भी घर है research and development का भी घर है आठमा घर जो है वो engineering को भी represent कर देता है industries को या manufacturing units को represent कर देता है आठमे घर के अंदर ये दिखाता है हमारी जिंदगी की समस्याओं को ठीक है ना आठमे घर में पेन आठमे घर में दुख आठमे घर में तकलीफ आठमे घर में ट्रांस्फर्मेशन आपकी जिंदगी का बदलाओ क्योंकि आपकी जिंदगी में बदलाओ दुख तकलीफ जहिलने के बाद आता है आपकी जिंदगी में बदलाओ कोई ना कोई पेन जहिलने के बाद आता है आप अपना घर भी बदलते हो तो भी आपको pain उठाना पड़ता है अपनी जिंदगी तो छोड़ दो जिस चीज में भी बदलाओ आता है न उसमें पहले pain होता ही है आप अपना घर shift करो आज it is a painful experience इतना असान नहीं है घर shift करना भी कि ऐसे कर लिया it is difficult pain होता है तब आप अपना घर shift कर पाते हो तो आठवा घर भूस सारी चीजों को दिखाता है कोई कुछ बोल नहीं रहा है ऐसा तो नहीं कि मैं बोल रहा हूँ आपको कुछ समझ नहीं आरा आप सब शांत बैटे भी हो क्या है समझ में आरा हैं मैं आप आपना आप सबस्कर और भी आड़े है पुर्ण में आ रहा है फिर ठी है फिर कोई दिक्कन नहीं है कुई बार से भी इतनी शांती होती न गवराट होने लग जाती है यह बड़ी शांती है भई शोले फिलम की तरह लगता है इतना सन्नाटा कि मैं भई तो आठमा घर कभी कबार जो हमें किसमत में धोका मिलता है न हमारी तकदीर जब हमें धोका देती है वो धोका आठमा घर दिखाता है जब हमें लगे ना यार कि किसमत ने धोका दे दिया वो जो धोका है न वो आठमा घर से है जब किसी को कारोबार में, वेपार में धोका मिले, वो धोका आठमेंगर से तो वो भी दिखाता है ठीक है न? ये जैसे एक बोला जाता है न एक ऐसी उमर आती है जब आदमी सन्यास लेने की सोचता है तो ये कुछ वैसी उमर को दिखाता है हमारे जब हम जिंदगी में सोचते हैं कि यारब सन्याज ले लिया जाए ऐसी उमर को जब हम सोचते हैं कि यारब ये सब बहुत हो गया यार ये पैसा वैसा ऐसा मतलब ये कमाना वो करमाना ये करना वो करना खरीदना बेचना अब ठीए यार बस Enough is enough ये उस उमर को दिखाता है बस जब आप त्याग देते हैं जब आप कहते हैं चोड़ अब इतना दिमाग नहीं लगता ये वो ऐँ आठमागर शान्ति छोड़ दो भाई बस हो गया बहुत हो गया मतलब यानि कि एक टाइप से आपके बुढ़ापे की उमर को दिखाता है जब आपके अंदर ऐसा attitude आने लग जाता है ससुराल को भी दिखाता है आठमागर प्राई स्तरियों से संबंदों को भी दिखाता है आठमागर ठीक है ना तो आठमे गर के अंदर बहुत सारी चीज़े है ठीक है ना पैसे में हमें कितना नुकसान होगा उस चीज़ को भी दिखाता है कितना नुकसान खास तोर से नुकसान उस चीज़ को दिखाता है हमारा जो घर होगा या हमारे जो काम करने की जगा होगी वो कैसी होगी वो भी आठमागर दिखाता है अच्छी बुरी कैसे ग्रह है माँ पर जैसे ग्रह है वैसा ठीक है तो उसके बारे हैं बोला गया आठमे घर का relationship शम्शान विरान जगा ऐसी जगा जहां पर बिल्कुल खाली है empty area ऐसी जगाओं को भी आठमे घर से जोड़ा गया ठीक है न body parts के अंदर आठमा घर basically जो आपका private parts का area होता है उसको दिखाता है साथी साथ आपकी back को भी दिखाता है आठमा घर peat इसको भी आठमा घर दिखाता है ठीक है न तो आठमे घर के अंदर ये सब चीज़े मतलब काफी चीज़े जब आपकी पीट में काफी दर्द वगेरा हो ना या back pains हो या back की problems create हो रही हो तो भी आठमा घर वहाँ पर होता है लाल किताब के हिसाब से अलग-अलग जगा अलग-अलग logic है लेकिन लाल किताब का logic में पीट का दर्द, पीट के अंदर back pain या पीट में कई बार भड़ी में gap आ गया bone fracture हो गई back की या कुछ भी इस टाइब की जो चीज़े हैं वो सब चीज़ें आठमा घर से represent होती है आठमा घर कश्ट का कारक है आपके दुख भोगने की शमता दिखाता है कि आप कितना भोगने आयो इस जिंदगी के अंदर और कितना भोगो गए यह उस दुख को दिखाता है आठमा घर इसलिए इसमें दुख देने वाले दोनों गरे मौजूद है उन्हीं गया यहां बर कारकत तो किसका मंगल और शनी काफी है दोनों शनी अकेले ही काफी है शनी अकेला ही पेन का गरक है पेन दुख तकलीफ रुला दे दे शनी शनी का काम है रुला देना बिल्कुल इंसान को पर रुलाने का परपस है यह हर ग्रह ना आपकी जिंदगी में जो आता है यह हर ग्रह एक टाइप का टीचर है यह हर ग्रह हमारे ग्रै ये अच्छे और बुरे नहीं है ये ग्रै बेसिकली टीचर्स हैं जो आपको सिखाते हैं जब जब आपकी जिन्दगी में आते हैं कि आपको कैसे जिन्दगी जीनी है आपका तरीका कैसे है या आपको बदलने के लिए आते हैं कोई अंदर चेंज लाना चाहते हैं उनमें कुछ ग्रह बहुत सॉफ्ट होते हैं जुपीटर की तरह जो आपको बिल्कुल घ्यान देके प्यार मुहबत से सिखाना चाहते है और कुछ लोग होते हैं वो खतरनाक वाले टीचर स्कूल के जिनको आप कहते हैं यह कुछ सिखाता नहीं आगे बस घूसा इसको क्याल है नफरत में से समझrifनेầy न आता मताद क्लास का लता है बोलते हाथ आगे करो काँ सीधा आगे करो जो जीए तूँआ आद गेगा बेश़ें बन tom अ Techân जाता है जानता और में काम dit नहीं आया, तो बेसिकली ये हैं सब टीचरी, लेकि इनका सिखाने का तरीका अलग है बस, हर कोई हमें ठीक करने के लिए है हमारी जिंदगी के अंदर, इनका काम है हमें ठीक करना बस, हमारे अंदर सुधार लाना, तो जब आएंगे, तो सुधार लाएंगे, बस इनके तरीक तो हर किसी का तरीका है, शनी का तरीका तोड़ा डिफरेंट है, शनी का तरीका ऐसे ही है, है ना, बे फिजूल में कोई किसी को नहीं मारता टीचर, लेकिन शनी का तरीके ऐसे है, गलती करोगे तो भाई मैं तो मार कहीं सिखाऊंगा, है ना, तो पिटाई कर देता है, तो हमे ऐसे तो बहुत अच्छा घर है, है ना, धरम का घर है, पिता का घर है, धरम गुरू, धार्मिक थॉट्स, रिलीजन, इन सब चीजों के लिए नौवा घर, लेकिन कई ना कई लाइफ के अंदर जो हमारी स्ट्रगल है न, वो भी नौवे घर से आती है, ठीक है, लाइफ के अं रिलेशन्शिप है सेंट्रमस्तान, नौवे घर का रिलेशन्शिप है सेंट्र ओफ दा हाउस, ब्रहमस्तान से, लाल किताब के अंदर नौवा घर सेंट्र ओफ दा हाउस है, ब्रहमस्तान, और एक चीज याद रखना, नौवे घर के अंदर जब प्रॉबलम होती है न, वा तो ब्रह्मस्तान में टॉइलेट आ जए, चाहि ब्रह्मस्तान में कुछ परूप्मस्तान नहरा हुआ ना वहा इतकी ब्रह्मस्तान को खाली रखो भई कुछ रखा तो दिक्कत होगी, खाला कि ठीक है, रखा जासा है, लेकिन फिर भी, तो कई बार किसी का देखोगे न, घर के अंदर ब्रहमस्तान में टॉयलेट आगया, तो समल ले न, भाईया, ये बंदा बरबाद होगा बहुत जबरदस्त, अगर उपाई नहीं करेगा तो, आपको दिख जाएंगे लक्षन सारे के सारे, तो ब्रहमस्तान बहुत इंपोर्टन्ट है, अब ब्रहमस्तान देखो आपकी नाभी है, ठीक है न, माल लो, मैं नौवे घर की बात नहीं कर रहा है, वैसे नौवे घर आपकी थाइस को दिखाता है, लेकिन ब्रहमस्तान वैस उस नाभी से लिए, आज भी माता से तो connection कट गया, लेकिन आज भी आप देखो, कि हम बोलते हैं नाभी के उपर सरसों का तेल लगा ओगे, तो ये ठीक हो जाएगा, नाभी के उपर घी लगाओगे, तो ये ठीक हो जाएगा, सोचो नाभी के उपर देशी की लगाने से और अगर वो ही disturb हो जाए खतम अब ऐसा देखो medical term के अंदर क्या बोलते है कि बाई देखो अगर आपका पेट ठीक है ना तो आपको कोई बिमारी नहीं है और अगर पेट खराब है तो वो 100 बिमारियों की जड़ है medical science भी ऐसे बोलते है ना कि बाई पेट खराब है और डॉक्टर सबसे पहले आपके पेट के बारे में जरूर बूशता है खास तोर से अगर कोई होमोपेधी का दॉक्टर होगा तो जरूर पूचेगा बाई साब पेट ठीक है पेट ठीक से साफ होता है motion ठीक आते है क्यों खराब पेट सो बिमारियों की जड़े और अगर पेट इंसान का ठीक है ना तो वो सालों तक स्वस्त रहेगा सालों तक उसको दिक्कत ही नहीं मैसूस होगी कई बार तो बहुत लंबी उमर लेता है अगर बंदे का सिर्फ स्टमक सही हो इसलिए बोलागे ना कि अगर बंदा सही खाना पीना रखे और स्टमक उसकी परफेक्ट रहे तो आयू वैसे ही लंबी है बिमारियां भी नहीं होती तो नौवा घर लाल किताब ने बोला भई ब्रह्मस्तान है सेंटर अप दा हाउस है तो नौवा घर वैसे तो खाली बले ही छोड़ दो वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है कोई इतनी बड़ी प्रावलम नहीं है लेकिन इंपोर्टेंस बहुत है हर चीज़ी से जुड़ी भी है तो नौवा घर है आपका भग्य अल्टिमेटली तो भग्य चाहिए आगे बढ़ने के लिए तो चाहिए कम से कम कर्म अपनी जगे है भग्य अपनी जगे है पर भग्य चाहिए तो सही आप इंकार तो नहीं कर सकते हैं भग्य के बिना भी कुछ हो सकता है भग्य तो चाहिए पैसा कमा सकते हो लेकिन अगर आपको अम्बानी बनना है तो बहग्य चाहिए यह होगा थोड़ा है ना तो कोई भी बड़ा वेक्ती बनने के लिए तो बहग्य चाहिए यह होता है उतना तो हम यह नहीं कह सकते हैं यह बिना बहग्य के वहाँ चाहिए और दूसरा कही ना कही इसको बुला गया लाल किताब में किस्मत की बुनियाद नौवा घर किस्मत की बुनियाद ये हमारे जो घर में बुजुरूग हैं मतलब जो हमारे बुजुरूग हैं मतलब हमारे पुर्खे हमारे बाप ददा लाल किता में ऐसी शब्द यूज़ है बुजुर्ग, पुर्खे ये उनकी जाइदात को भी रिलेट करते है उनसे हमें क्या मिलेगा या उन्होंने हमारे लिए क्या पैसा बचाया होगा या उन्होंने क्या पैसा बचाया होगा यह उससे भी रिलेट करता है ठीक है न? ये आपके past का कारक है past का कारक है देखो ध्यान से समझना इस चीज को मैंने आपको बताया था ये आपका पहला घर present है नाइन्थ हाउस आपका past है और ये जो फिफ्थ हाउस है ये आपका future है इनका संबंद है आपस में जैसे जब वैदिक एस्ट्रोजी या कुछ भी करते हैं उसको ट्राइन बोलते हैं एक पांच नौ हर घर दूसरे से पांच माँ हैं मतलब पांच में से पांच माँ नौवा और नौवे से पांच माँ पहला घर तो ये ट्राइन है तीन आप उतने ही ताकतवर हो गए जितना ताकतवर आपका पास्ट है अगर आपका नौवा घर स्ट्रॉंग है न तो पहला घर अपने आप स्ट्रॉंग हो जाएगा किसी की अगर बाप दादा स्ट्रॉंग है न तो वो बंदा स्ट्रॉंग हो जाएगा आज की डेट में तो चर्चा है ना नेपोटिसम, नेपोटिसम, नेपोटिसम तो भाई वो तो हो गई न अगर किसी के पिताजी फिल्म स्टार थे बहुत बड़े हैं तो बच्चे को एक स्पोर्ट तो मिलेगी न जिसका पास्ट स्ट्रॉंग होगा उसका वर्तमान ठीक है वर्तमान के उपर साथ डालेगा आपका पास्ट और जिसका वर्तमान स्ट्रॉंग होगा उसका फ्यूचर सही है जिसका वर्तमान सही होगा उसका फ्यूचर सही है तो ये तीनो के तीनो जो हाउसे हैं ये एक दूसरे से related है तीनो के तीनो जो घर है ये ये एक दूसरे से related है अभी मैं इसका जब grammar कराऊंगा लाल किताब की तब आपको समझाऊंगा कैसे और कैसे ये उपाए के तौर पर use किया जाता है इनको उपाए के एक दूसरे के एक दूसरे को strength देने के लिए इन तीन गुरों को use किया जाता है तो ये हमारा past है ये हमारी जो हमारा previous जो है न उसकी ताकत है ये है न हमारे पिताजी strong होंगे तो हम strong अपने आप हो जाएंगे अगर वही बहुत weak होंगे तो हमें strong होने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी एक कोई भी व्यक्ति जो एक बहुत अच्छे घर में जनम लेता है उसकी सबसे बड़ी advantage क्या उसको struggle कम करनी पड़ती है किसी भी field में और एक व्यक्ति जो बहुत ही साधारन या बहुत ही गरीब परिवार में या बहुत ही बिचारा कहीं ऐसे घर में जनम ले ले तो ऐसा नहीं कि वो उपर आ नहीं सकता लेकिन उसको बहुत मेहनत करनी पड़ती है ऐसे थाली में परोस कर कुछ नहीं मिलता फॉर एक्जांपल आप ऐसे देख सकते हो कि भई मोधी जी है उन्होंने भई बहुत स्ट्रगल करी होगी प्राइमिनिस्टर बनने के लिए और राहुल गांदी है वो प्राइमिनिस्टर कैंडिडेट है क्यों? क्योंकि पास्ट, बाप दादा स्ट्रॉंग है तो उनको वो चीज विरासत में मिल रही है बस यही फरक है आपके पास्ट का स्ट्रॉंग होने का मतलब कि आपका नाइंथ हौउस नाइंथ हौउस आपकी किस्मत को जगा देता है तो इसका संबंद आपके बुजुर्गों से है इसका संबंद आपके पिता से है किस हद तक हमें सफलता मिलेगी कई बार यह बहुत हद तक decide करता है जुपीटर का पका घर है यह अब देखो इसमें एक चीज समझते रहे ना कि लाल किताब में दूसरा घर जुपीटर का पका घर है पांचवाँ घर जुपीटर का पका घर है बारा मेंसे पांच घर को अकेला एक प्लैनटी समल्लो रिलेट कर तो इसलिए लाल किताब के अंदर जुपीटर की जो वैल्यू है बहुत जाद है तो अगर हम अपनी जिंदगी में भी अगर जुपीटर को ठीक कर लें जो कि दूसरों के साथ हमदर्दी करने पर दूसरों के साथ अच्छा विवार करने पर अपने आप ठीक हो जाता है तो सोच के देखो जिंदगी सही हो सकती है इत्मिनान से है ना तो ये खास बात है जुपीटर की नौवे घर के बाद आता है दस्वा घर दस्वा घर है शनी का शनी जो की आपको दुख तकलीफ भी देता है थोड़ी सी तो पहले शनी के बारे में डिसकस करते हैं शनी क्या चीज़ है तो शनी को लाल किताब में बोला गया साप शनी को बोला गया उड़द की दाल काली उड़द की दाल कीकर का पेड़ चंदन की लकड़ी सुर्मा काली गाए भैसा मगरमच बदाम लोहा कॉवा ठीक है ये सारी चीज़े शनी से रिलेट होती है सारी चीज़े बदाम लोहा चंदन की लकड़ी सुर्मा काडी गाए साप ये सब चीज़े शनी जो है वो लैदर ट्रेडर कॉन्ट्रेक्टर पेइन डेथ लेग्स टायर्डनेस डर पेरलसिस प्रॉपर्टी डीलर एनिधिंग विच इस कोल्ड लाइक आईसक्रीम जो भी ठंडा है ठंडे करने की चीज़ है लाइक फ्रिज जो भी चीज जो ठंडा करती है या ठंडा करने की चीज़ है वो शनी से रिलेट होती है अब जिस दिन कोई नासा से कोई यान शनी तक पहुँचेगा पहली बाद तो भी पहुँचा नहीं पहुँचेगा उस दिन वो बताएगा जी शनी गरा है बहुत ठंडा है यहाँ पर मतलब इंडियन मतलब एस्ट्रोलोजी के अंदर तो सेकड़ों साल पहली बता दिया जब तक कोई पहुचा भी नहीं तब भी बता दिया कि भाई यह ठंडा है शनी गरा है तो इतना क्यों सोच रो या शनी गरा ठंडा है अब इसे सुन लो शनी गरा ठंडा हूँ कुछ नहीं हूँ चाहिए वो लॉजिक कुछ भी बता है लेकिन आज की डेट में सिंपल लॉजिक में शनी गरा बहुत ठंडा है चिंता ही मत करो जिस दिन पहुँचागा उस दिन भी याद रखोगे है ना भैसा भैसा ये भी सब शनी के उसमें आता है ठीक है लेबर वर्क लेबर कंस्ट्रक्शन वर्कर इंप्रिजनमेंट ये सब चीजे शनी की कैटेगरी के अंदर आती है शनी का काम है नियाए गरना शनी ऐसा नहीं कि हमें बेफाल्तु में दुख तकलीफ देता है नहीं तब देता है जब हम गड़बड करते हैं तो देता है और जब देता है तो फिर अच्छे तरीके से देता है मतलब कि हाँ और वर्ना शनी के समय में लोग राजा बन जाते है मतलब शनी लोगों को एकदम उपर उठागे ले आता है, जिनका अपना हिसाब किताब ठीक होता है, जिनके अपने करम ठीक होते है, उनको कोई दिक्कत नहीं देता, चाहे साड़े साती आये, चाहे जो मर्जी आये, लोग ऐसे डराते हैं, लेकिन कुछ नहीं होता है, शनी की रिजल्ट देने में कोई कसर नहीं चोड़ता, और बंदा खराब होना चीए, शनी तब भी रिजल्ट देने में कोई कसर नहीं चोड़ता, जैसा बंदा है समलो, वैसा रिजल्ट उसको जरूर मिलेगा, 100% जब शनी का टाइम आएगा, शनी बड़ी असानी से आप ठीक कर स में मेड आती है, आपके ओफिस के अंदर पियून है, कोई स्वीपर है, कोई कुछ है, आप रिक्षे में बैठते हो, रिक्षे वाला जो रिक्षा खीच रहे हैं, कोई construction worker हैं, अगर आप सिर्फ इनसे तमीज से बात करो ना, तमीज से बात, इनके साथ बत्तमीजी मत करो, अगर आप इनको थोड़ी इजद दे दो, तो भी जिन्दगी में शनी ठीक हो जाएगा, शनी आपको कभी दिक्कत नहीं देगा, और शनी ठीक नहीं होगा, जस दिन आप अपने से छोटे लोगों को इजद दोगे ना, तो बहुत सारे गरे अपने आप ठीक काम करना शुर जो लोग छोटे-छोटे काम करते हैं हमारे चारो तरफ, जो लोग किसी भी तरीके से हमारी सेवा कर रहे हैं, क्योंकि शनी सेवक है, अगर हम उनसे प्यार से बात करें, उनको इजद दें, उनको अगर अच्छा ट्रीट्मेंट करें, उनने अच्छे से कुछ खाने को दें अच्छे से पहनने को दें तो आपके maximum great ही हो जाएंगे समबलनों एक चीज से शनी तो दूर की बात है जादा तर great ही हो जाएंगे क्योंकि जिस बंदे के अंदर ऐसा attitude होगा ना उसके अंदर बाकी की attitude वैसी खतम हो जाएंगे उल्टे सीधे क्योंकि इंसान तो बड़े-बड़ों से बिढ़ जाता है जरा से पैसे आते ही उसको लगता है कि वो इंसान को इंसान नहीं समझता जिसके अचार पैसे आते है लेकिन जो आदमी किसी बहुत छोटे वेक्ति को भी इज़द दे रहा होगा ना गरीब आतनी को भी इज़द दे रहा होगा किसी रिक्षे वाले को भी इज़द दे रहा होगा आप क्या सुचते हैं वो अपने भाई बेनों को इज़द नहीं देगा वो अपने माता पिता को इज़द नहीं देगा तो उसके मैक्सिम गरहे तो वैसे ही सही हो गए शनी को ठीक करना बहुत असान गाम है अरे एक रिक्षे में बैठते हैं कोई मेट्रो स्टेशन पर रिक्षे वाला कड़ा है जी वहाँ छोड़ देना वो कहले है जी बीस रुपे लूँगा हम बैस कर जाने तेरे को दस दूँगा दस दूँगा दस दूँगा मैं रोज आता जाता हूँ उसको पता नहीं कितनी गानिया सुना देते हैं दस रुपे बचाने के लिए अचा लेगा फिर भी ओबीस ही लेकिन कोशिश पूरी करेंगे कि दस में इसको किसी दरी से पटा ले अरे भाई बीस मांग रहा है उसको पच्चिस दे तो पांच रुपे एक्स्ट्रा दोगे रहे तो शनी ठीग हो जाएगगा मैं दो पांच रुपे से वो भी खुश हो जाएगा बचारा जिंदिगी हो सोचेगा पहली बार कोई बंदा देगा बीस मांगे ते पच्चिस दिये वरना लोग तो कहते हैं पंदरा से जादा नहीं दूँगा इतनी बनते हैं यहां के सोचो पांच रुपे से ग्रेटी हो जाएगा यहां पर बंदा पांच रुपे बचा के खराब कर लेगा ग्रेगा और सोचेगा मैंने पता नहीं क्या बचा लिया बस यही फरक है अपने से छोटे लोगों को इज़द देना खास तोर से वो जो लोग हमारी सेवा करते हैं जो सेवक हैं किसी भी तरीके से चाहिए वो आपके ड्राइवर हैं चाहिए कोई भी है ऐसे कोई भी लोग अगर हम उनसे यह नी कह रहा है कि हमें कोई उनकी गुलामी करनी है नहीं नहीं हमें उनको इज़द देनी है इज़द तो हर आदमी डिजर्व करता है ना चाहिए कोई भी हो चाहिए छोटा काम कर इससे क्या फ्रक पड़ता है? सिर्फ इजब देनी है और अगर वैसे कुछ उनकी और मदद कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है अगर कोई financial help कर सकते हो, उनको कुछ खाने को दे सकते हो, कुछ भी कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, उससे अच्छी कोई बात ही नहीं सिर्फ इतना सा करना है और ये शनी आपको गिलत रिजल्ट नहीं देगा, ये बात पक्की है इतने से ही ठीक हो जाएगा दस्वाँ घर वैसे तो हमारा वर्क प्लेस है अब वर्क प्लेस है, मतलब है कि क्योंकि ये ओक्यूपेशन का हाऊस है कर्म शेत्र है दस्वाँ घर डिरेक्शन के हिसाब से वेस्ट डिरेक्शन है पश्चिम दिशा, शनी की दिशा है पश्चिम दिशा है आपके घर में west की जो direction है वो शनी की दिशा है यह उसको represent करता है यह हमारे काम को कोई भी जो हम रोजगार कर रहे हैं जिससे हम अपनी living कमाते हैं या कोई भी कर्म शेत्र जो हमारा है यह उसको represent करता है जो लोग जिनका जो भी कोई हम काम कर रहे हैं उसमें जो हमारे साथ जो कुलीग हैं कोई भी जो लोग हैं उनके साथ हमारा कैसा relationship है न वो हमारे दस्वे घर को दिखाता है दस्वे घर ठीक करना मतलब उन से अपने relationship को अच्छा रखना मतलब की और अगर life की बात करें तो ये life की आखरी stage है life की last stage है शनी को बुजुर्ग आदमी से रिलेट किया जाता है, शनी की चाल बहुत धीमी है ऐसा मुलते हैं शनी बहुत धीमी चाल चलता है slow बुजुर्ग है यह हमारी उमर का आखरी पड़ा हो ऐसा मल लो दस्वागर जिसको शनी रूल करता है और हमारा जो भग्य है, उसके उपर एक positive असर डालता है, अगर यह ठीक है तो हमारे भग्य के अंदर में बहुत अच्छा असर मिलेगा दस्वे घर के अंदर अगर शनी हो तो आदमी को कभी भी दस्वे घर में खुद अगर शनी आजाए ना, खुद तो ऐसा बो लगया कि सांप अगर खुद अपने घर के अंदर हो ना तो ज़्यादा safe नहीं होता, या तो सपेरा पकड़ देगा या कोई और कर लेगा कुछ दिक्कत तो सांप को दूसरे के बिल में रहना चीए, मतलब चूहे के बिल में तो वहाँ पर उसे खुद बाखुद चूहा मिलेगा खाने के लिए सांप अगर अपने बिल में रहेगा तो बारा जाएगा, पकड़ा जाएगा सपेरे पकड़ लेंगे सांप का बिल देखकर फिर तमाशा दिखाएंगे उसका और सांप अगर किसी दूसरे के बिल पे कबज़ा कर ले जैसे चूहे के बिल के अंदर गुज जाए और कबज़ा कर ले तो क्या होगा? किसी को पता नहीं चलेगा यहां सांप है क्योंकि सबको लगए तो चूहा है, तो कौन उस बिल को खोदेगा और दूसरे जो चोटे मोटे कीडे मोकोडे हैं वो अपने आप वहां अंदर आ जाएंगे क्योंकि उने लगेगा कि चूहा है तो सांप उनको निगल जाएगा तो सांप को बड़ा फाइदा है दूसरे के बिल पे कबज़ा करने से क्यों? क्योंकि वहां पर उसे खाना अपने आप मिलेगा बैठे बिठाई मिलेगा वहीं पर बिना हिले मिलेगा तो इसलिए दस्वें घर का अगर शनी खुद हो तो ऐसा लाल किताब में बोला गया कि सांप अगर अपने घर के अंदर ही आ जाए ना तो ऐसे बंदे को कभी अपना मकान बनाना नहीं चाहिए यूजली अगर किराए के मकान में रहे तो बहुत फाइदे मंद है मतलब किसी और के घर में रहे तो बहुत फाइदे मंद है और दूसरी बात ऐसे विक्ति को घर बैट कर काम करने से बहुत फायदा होता है अगर घर भी अपना है तो कोई बात नहीं घर में बैट कर काम करे मतलब कि घर से बाहर ना जाए काम करने अगर घर में ही कोई बिजनस शुरू कर ले घर में बैटे बैटाए काम शुरू कर ले तो इस आदमी को 100% फाइदा होगा और यह आप देख ले ना किसी के इसमें अजमा के किसी का शनी दसमें घर में हो न उसको बोलना भाई तू अगर जौब छोड़के न घर में बैठ कर कोई काम कर लेगा न अगर तू चादरें बेचनी शुरू कर लेगा तुरी चादरें बिख जाएंगी भईया लोग तरह घर से आगे ले जाएंगे खुद तो कि सांप को खुद घर में बैठे-बैठे खाना मिलता है और वो बंदा अगर अपने घर से कनसल्टन्सी कर ले, घर से कुछ भी कर ले अगर कोई एस्ट्रो लागर घर बैठ के काम कर लेगा दसमें घर में चनी हो उसके अगर बैठे-बैठे लोग आएंगे बिना एड करे भी लोग आ जाएंगे उसके घर बोचने के लिए तो कि दसमें घर का शनी है, घर बैठेगा तो काम चलेगा और घर के बाहर जाएगा तो बहुत पिटेगा क्योंकि साप घर के बाहर निकला नहीं कि लोगों ने उसकी पिटाई की नहीं क्योंकि फिर बात वही है, सपेरी ने पगड़ लिया तो तमाशा दिखाएगा बार और साप को क्या मिलेगा चिल्डर तो इसलिए दसमें घर का किजी का शनी हो और वो नौकरी कर रहा हो तो कभी भी उसको उतना पैसा मिलेगा ही नहीं जितना वो डिजर्व करता है, कभी नहीं मिलेगा दस्वे घर का किसी का शनी हो दस्वे घर के अंदर और वो बंदा बार नौकरी कर रहा हो मार्केट के अंदर तो उसको उतना पैसा कभी मिलेगा ही नहीं जितना वो डिजर्व करता है नेवर, लाइफ में कभी नहीं मिलेगा रोएगा वो नौकरी कर कर अल्ब कहेगा, मैं ये कंपनी चला रहा हूँ, कंपनी मिर को कुछ भी नी देती, ये आल होगा उसका, क्योंकि सांप तमाशा दिखाता है, तो सारा पैसा सपेरे को जाता है, सांप को कुछ ने मिलता, सांप को तो सपेरा छोटा मुटा खाना कहिला देता है, बस कहता है जा खुछ रह बस वही हाल होता है उस आदमी का नौगरी करके सारा पैसा कंपणी के लिए वो बहूत अच्छी एंपल होई होगा कंपणी को उससे बहुत फायदा होगा जैसे सपेरे को होता है लेकिन साब को कुछ नहीं मिलने वाला साप को कम मिलेगा अराम से किराये के घर पे घर बैठे बैठे दस्वे घर के शनी वाले बंदे को घर बैठके इत्मिनान से कोई भी काम कर ले कुछ भी कर ले X, Y, Z उसको काम मिलेगा दस्वा घर important है काटे वाले जितने भी पौदे होते हैं वो दस्वे घर से संबंद रखते हैं काटे वाले जितने भी पौदे होते हैं वो दस्वे घर से संबंद रखते हैं और बॉड़ी पार्ट्स के अंदर हमारे घुटने मतलब थाईज के नीचे आगए घुटने 29 गर है और घुटने हमारा 10 गर है body के parts में तो घुटने उसमें हमारा संबन रखते है इसके बाद जो 11 गर है 11 गर की अगर हम बात करें तो 11 गर के अंदर जो पीटर की बारे बात करें तो सिर्फ 11 गर के बारे बात करें 11 गर basically हमारी greed दिखाता है greed लालच हाला की यह है desire fulfillment का घर लेकिन desire itself is something जो की कोई लालच है desire fulfillment 11th house is very important desire fulfillment है बट लालच और 11 गर direction के हिसाब से है western wall मतलब पश्चिम की दिवार पश्चिम की दिवार 11 गर से हमारी जो मतलब ऐसा समझो की आप life में कितना उपर जाओगे न यह 11 गर दिखाता है किस्मत की बुलंदी वो 11 गर दिखाता है ठीक है न? तो 11 गर बहुत important है 11 गर से आपकी सारी wish fulfillment होती है सारी desire fulfillment होती है 11 गर यार दोस्तों का भी है लेकिन majorly wish fulfillment 11 गर जिंदगी के अंदर बहुत important रखता है अगर 11 गर सही से काम न करे तो बस जिंदगी में हमारी wish fulfillment होंगी नहीं कुछ बस हम अपनी इच्छाओं के साथ ऐसी रह जाएंगे दूसरा ये हमारे जो हम मकान अपने पैसों से खरीदते हैं कोई पुछतेनी मकान नहीं जो मकान हम अपने पैसों से खरीदते हैं ये उससे भी relate करता है ठीक है ना खास तोर से बना बनाया मकान ऐसा नहीं जो हमने बनाया हो नहीं बना बनाया मकान ठीक है 11th house घुटने के नीचे जो काफ का हिस्सा होता है पूरा मतलब नीचे जिसको बोलते ना जो टखना होता है वहां तक घुटने से लेकर वहां तक का जो नीचे का पैर का हिस्सा है वहां तक का जो हिस्सा है वो 11 घर उसको भी दिखाता है तो ये चीज़े 11 घर से रिप्रेजेंट होती है अब आता है 12 घर और 12 घर से पहले हम एक बरी डिस्केस करेंगे राहू क्या क्या चीज़े दिखाता है राहू के बारे में तो राहू बेसीकली लाल किताब में बुला गया धुआ है धुआ बहुत खतरना चीज़े धुआ बहुत खतरना चीज़े शनी अंधेरा है और राहू धुआ है अंधेरे में you can see light जला लो torch जला लो मुम्बत्ती जला लो you can see in dark रात के वक्त आप गाड़ी चला सकते हो headlight on करो गाड़ी चलाओ बहुत तेज़ चला सकते हो 100 की speed पे चलाओ 1500 पेलाओ और रात को गाड़ीया तेज़ चलती है अंधेरे में बट जब धुआ होता है you cannot see जलालो light कोई फरक नहीं पड़ेगा जब fog पड़ती है कभी भी क्या दिखाई देता है आपको कुछ नहीं गाड़ी की speed क्या होती है कुछ नहीं accident सबसे अदा कब होते हैं अंधेरे में नहीं fog के वक्त शनी अंधेरा है राहू धुमा है राहु यह असली खत्रा जो कभी भी गेम बदल देता है कभी भी कुछ भी गुमा देता है मामला ये धुआ है कुछ देखने नहीं देता आपको रौशनी कर लो तब भी नहीं देखने देगा कोई फरक नहीं पड़ेगा fog ओरी है रात में एक्सप्रेस वे पे चले जाओ, सबसे आदा एक्सिडेंट जब तभी होते हैं, जब फॉक बढ़ती है रात को अंदेरे में नहीं होते हैं, फॉक जब बढ़ती है तब एक्सिडेंट होते हैं और जब fog में accident होता है न तो एक साथ 20-20 कारे लग जाती है एक ही जगा पर एक ही साथ normal accident में एक कार एक कार से टकराएगी बस दो ही कार होगी टकर होगी जब fog होगी तो एक साथ 20-25 कारे टकरा जाएगी राहू वही है unpredictable expansion हाती jaw नानानी हाती दांत का समान, नार्यल छट, जूला नीला रंग सिक्का, लेड सम्धी कभी सम्धियों से गले मिलो तो यह मतलब आज तो राहू से गले मिले राहू is cheap talk जितनी आप cheap talk करोंगे आपका राहू बढ़ेगा अब अच्छा है बुरा है वह आपको देखना है मैं जितनी चिप्टॉक करोंगे राहू बढ़ेगा दूसरों को धोका दोगे cheating करोंगे राहू अपने पैर पसारेगा राहू डिप्लोमेसी भी है राहू बहुत बड़ी डिप्लोमेसी है राहू के पास दिमाग है राहू का दिमाग सबसे ज़्यादा तेज है मरकरी intelligence का कारक है राहू के पास intelligence उपर है मरकरी से भी उपर है मरकरी सिर्फ बोलने की technique चानता है मतलब intelligent है no doubt very intelligent खुद ब्रह्मा जी ने बोला Jupiter को कि तुमारा बेटा intelligent है हालां कि बेटा तो moon का था लेकिन फिर भी बोला कि तुमारा बेटा intelligent है लेकिन राहू जरूरस से ज़्यादा राहू को बात कैसे करना हो पता है राहू के पास दोनों चीज़े है राहू के पास Mars भी है मतलब राहू खुद commander in chief है सेनागा असुरों का fighter तो यही है असली राहू मतलब Mars का opposite जो है अगर देवताओं के बास Mars है तो असुरों के बास राहू है लेकिन यह Mercury का भी उपर का level है बात करने में है ना मतलब जो भगवान शिव के पास भी वो संदेश ले जाए कि भाई फलाना फलाना जो राक्षास है वो आपकी बीवी चाता है तो फिर समझ लो उसके अंदर कितनी ताकत है excellent communicator excellent communicator मतलब जिसको Mercury is a chatterbox राहू is excellent communicator sharp politically correct या तो डिप्लोमेट बिल्कुल excellent communicator वो राहू है राहू के अंदर बहुत ताकत है इसलिए इसलिए जितने भी coded message languages ये सब राहू की category में आते हैं hidden money, wireless underworld ये सारी चीज़े राहू की category के अंदर आती है ऐसी चीज़े जो दिखाई नहीं देती पर काम करती है वो सब राहू की category में आती है दिखती नहीं हैं, काम करती हैं smugglers, theft वो लोग जो fake view या fake image create करते हैं भर्म पैदा करते हैं आपके दिमाग में आज की डेट में IT cell भर्म पैदा करते हैं लोग के दिमाग में लोग लड़ते फिर रहे बार रोड़े ओपर poison ignorance is राहू राहू सही हो न तो आदमी को बहुत उपर लेके जा सकता है राहू के अंदर ताहकत बहुत है, दिमाग बहुत है उसको बात करने का पता है मैंने दाना, he's not just communicator he's excellent and extraordinary communicator जब राहू ताकतवर होता है न तो इंसान की communication skill बिल्कुल high level पहुंच जाती है जब वो बोलता है तो सामने वाले उसकी बात को काट नहीं बात है उसकी ताकत है वो राहू की 12th house expenses का है foreign land बारवे गर को लाल किताब में पागल खाना दवा खाना जेल खाना पागल खाना मतलब mental hospital दवा खाना मतलब hospital जेल खाना मतलब prison इससे रिलेट करा गया जब problem create करता है तो बंदा या तो पागल खाने या दवा खाने या फिर जेल खाने इन तीन जगे ही जाता है तो कोई बंदा जब अंदर जाता है न तो उसके बारवा घर होता है बारवा घर में बैटे planet होते हैं उसके influencer होते हैं तब पहुचाते हैं उसको अंदर बारवा घर चापलूसी की कितनी गुंजाईश है आपके अंदर दूसरों के नखरे उठाने की कितनी गुंजाईश है आपके अंदर वो दिखाता है आप अपनी किस्मत के हिसाब से कितना सुख या कितना दुख लोगे जिंदगी में वो भी दिखाता है आपको materialistic चीजें सही amount में मिलेंगी या नहीं मिलेंगी ये भी दिखाता है आप जीओगे तो ठीक है भोगोगे कैसे वो दिखाता है बार्वा घर direction के हिसाब से है south east आपकी जिंदगी में कोई शुबकारे का होना ना होना जिस direction के उपर depend करता है वो south east होती है इसलिए बोला कि भाई दिखोगे कैसे अलग बात है भोगोगे क्या वो तो वही दिखाएगा क्योंकि इंसान भोग नहीं पाता जब south east ठिल जाता है मंगल कारियन होते ना जब south east ठिलता है वास्तु के एसाब से south east damage पता चला शादी नहीं हो रही है सब कुछ भोग नहीं पाऊगे south east damage भच्चे नहीं हो रहे है सब कुछ खुश नहीं रह पाऊगे तो south east यह दिखाता है किसमत तो तुम बहुत लेकर आयो भोगोगे क्या पैसा बहुत है पर फिर भी परेशान रहोगे जब कुछ हो गई नहीं तुमसे तो बहुत लोग हैं बहुत पैसा है बच्चे की शादी नहीं होई हो गई तो शादी टिकी नहीं बच्चे के बच्चे ही नहीं हो रहा घर में कोई शुबकारे नहीं हो रहा साउथ इस्ट तो बारवां घर बहुत पावरफुल है लाल किताब के अंदर भी इस चीज को बताया गया कि हाँ बारवां घर ताकत रखता है किस्मत तो है पर भोगोगे क्या सुख या दुख पैसा बहुत है लेकिन पुचा दिया जेल खाने फिर फिर क्या कर लोगे वो तो आसाराम जी के पास भी बहुत थी ताकत पैसा भाग गये सब था ना पहुँच गए जेल खाने फिर अब क्या कर लिया बड़े बड़े लोग जब पहुँच जाते एक बड़ी अंदर तो सब धरा रह जाता है चाहे कितना मर्जी पैसा हो चाहे कुछ भी हो बैठे हैं तो बैठे ही रह गए बारवा घर ये चीज़ है तो बारवे घर को सही रखना बहुत जरूरी है बारवे घर में बैठे प्लैनेट को सही रखना बहुत जरूरी है इसी लिए यहाँ पर जब राहू जैसा प्लैनेट बैट जाता है तो आपका दिमाग खराब कर देता है क्योंकि दिमाग को रिलेट करता है दिमाग में आने वाले अचानक से जो ख्याल है ना वो बारवे घर से आते है और खास तोर से जब राहू बैट जाए तो आपका दिमाग एकदम गुमा देगा राहू बार में घर में आ जाए तो जुपीटर को बरबाद करतेगा कहीं पर भी हो जुपीटर आपकी कुंडली में कोई भी जोच्छी कितना भी देखके कहले औरे इसका जुपीटर तो इस घर में है ये तो तबाही मचा देगा ये कर देगा बार में घर में राहू बैटेगा कुछ नहीं कर पाएगा जुपीटर खराब कर देगा उसको जुपीटर के टाइम में रो जाएगा वो आदमी कि भाई ये मेरे साथ क्या हो रहा है लोग तो कह रहे थे तिरा जुपीटर बहुत अच्छा है यहां तो पता चला कि बरबाद हो क्या अच्छा ये वाली कारीगरी सिर्फ लाल किताब के अंदर है यह बोलते है कि रहु बारवे घर में आया जुपीटर किसी भी जगा बिठालो कुंड़ी के अंदर जुपीटर खराब हो गया उसका रहु 11 गर में आ जुपीटर बरबाद हो गया और अगर जुपीटर बारवे घर में हो तो राहु की आलत कराब कर देगा लाल किताब के अंदर जो फलसफे है वो बहुत परफेक्ट है एकदम अभी सीखो गया आप देरे देरे है ना लेकिन है मज़ेदार और आप यह देखोगे कि यार इतनी यह इतनी सटीक तोर पर यह बात कैसे पकड़ी जा सकती है कि अगर यह राहू यहां बार में घर में होगा तो जुपीटर बरबाद हो जागा जबकि जुपीटर बहुत स्ट्रोंग बैठावा है बिल्कुल अच्छा और आप नोटिस करोगे कि यार हाँ यह बंदे का जुपीटर का टाइम चला थे बरबाद ही हो रहा है और जब कि एस्ट्रोजर और जब कि एस्ट्रोजर दूसरा माललो कोई वैदिक एस्ट्रोजी करने वाला ऐस्ट्रोाजर है याiba जब इसका जुबिटर बहुत अच्छा है जब इसका जुबिटर आएगा देखना ये तो तुफान मचा देगा पाताशला जुपीटर के टाइम में डूब ही जा रहा है और जुपीटर ही बिटावाय उसका सबस्याधा है ना तो यह चीज़ है तो यहाँ पर बार्वा घर बहुत importance रखता है इस घर को साधू की समाधी बुला गया मोक्ष का घर है यह isolation का घर है meditation का घर है ठीक है ना आपके अंदर कितना कितना मतलब कितने आप down to earth हो सकते हो कितने आप आपका फकीरी वाला attitude हो सकता है वो बार्वा घर दिखाता है बार्वे घर के अंदर जादा उल्टे सीधे planet होते है न तो वो आदमी कभी मतलब ऐसा नहीं हो सकता फकीरी टाइप में वो फकीरी टाइप में रहेगा नहीं मेशा उसका attitude खराब रहेगा वो जो आप down to earth जाते हो न वो दिखाता है बार्वा घर के हाँ ये बंदा वाक्के down to earth होगा जब अच्छे planet आगर बार्वे घर में बैटेंगे वो अंदा down to earth होगा बुरे आ जाएंगे वो अपनी हवा में रहेगा होगा कुछ नहीं उसके पास हवा ऐसी होगी पूछो मत और अच्छे जुपीटर जैसे planet आकर बैटेंगे बार्वे घर में तो राजा होगा लेकिन ऐसा होगा एकदम नॉर्मल भैसूस ही नहीं उन्हें देगा सामने वाले को कि मेरे पास कुछ है भी कि कोई नहीं वैसी सामने वाला बोलेगा कि हाँ यार बहुत down to earth आदमी है तो यह यह दिखाता है कि आप होगे कैसे आप कहा किस level तक जाओगे आपके अंदर होगी भी कुछ आदत कि आप मोक्ष तक पहुच पाओगे कि नहीं पहुच पाओगे या अकड़ ही रहोगे हमेशा सूखे वे पेड़ की तरह खराब प्लैनेट हो तो बंदा ऐसी अकड़ा रहेगा जैसे सूखावा पेड़ होता है हो कुछ नहीं लेकिन ऐसे बस इसलिए ये ऐसे जो होते ना जिन द्रक्तों के उपर दरारे होती है जिनके उपर छिलके होते है जिनके छिलके उतर रहे होते है द्रक्तों के उन पेड़ों का कारक है बारमागर जो छिलके होते है ना जिन पेड़ों के उपर उनका कारक है ये बारमागर जो छिल रहे होते हैं पेड, उधर रहे होते हैं उनका कारग है बारवागा तो आप कैसे जाओगे जिंदगी में वो दिखाता है expenses का house है and very important one ठीक है ना, और basic दो वीडियो मैं आपके पहले ही अपलोड कर दूँगा इसके अंदर इस वीडियो को अपलोड करने से पहले या इसके साथ ही वो वीडियो जो लोग बिल्कुल starting से शुरू करें पहले एक बर ही वो देख लीजेगा so that कि आपको जनम पत्री में और चीजे कैसे होती है बिल्कुल बेसिक जनम पत्री के रूल है वो आपको समझ में आज़े बिल्कुल बेसिक है न तो अलग-अलग घर है उनके लिए अलग-अलग attribute है और planet क्या-क्या है उनके क्या-क्या चीजे हैं क्या-क्या समान है वो सब अभी आपको पता चल रहा है ठीक है ना बहुत ज़्यादा question अभी नहीं ले पाऊँगा लेकिन कुछ लोगों ने अपना hand raise करा है तो उनके question लेते हैं गुल्षन जी बुलिए क्या question है आपका असर उसमें आपने चरी करके वर्ड लिखा है वीनस के लिए करण जी बोलिये आपने कहा था कि Saturn which is 10th house that direction is west and at the same time Jupiter which is 11th house that is also a western wall so both are west Jupiter का पक्का घर है 11th house but वो जुपीटर नहीं है 11th house 11th house is just 11th house house किसी प्लैनेट का नहीं है हाँ उस प्लैनेट का पक्का घर है तो 11th house रिपर्जेंट करते है western wall प्लैनेट अलग है हाउस अलग है हाँ 11th house जुपीटर का पक्का घर है बस यह चीज बुली जाएगी अकाश जी बुलिए जैसे आपने बताया कि शनी का अपने से नीचे के जो तक्ते के लोग है उनसे प्यार से बात करो जुपीटर का मन में दूसरों के लिए सद्भावना रखो जैसे आपने बताया कि फकीरी के अंदर रो लालच मत करो है सर्ची वैसे राहू का भी बताईए कि क्या ऐसे अपने जीवन में कोई काम करें जिसे राहू अपना टीक है झाँ खो राहू को ना राहू को अभी पड़ो गया लाल के ताम में आएगा राहू को दो प्लैनेट कंट्रोल करते हैं जो रहा दो है एक जहोता है मार्स यहना मंगल जो की बोला गया है महावत है हाथी के ओपर बैठा वो महावत है महावत हाथी कि और बैठा है तो हाती kontrol में है हाती कही दोरत पर नहीं जाएक तो पहला मार्स और दूसरा चंडरमा चंडरमा भना पतलब Champions पानी में जाता है तो लड़ता नहीं है, जगड़ता नहीं है, कुछ करता नहीं है, खेलता है, हाती हमेशा पानी में खेलता है, हाती किजी को मारता पीटता नहीं है पानी में जाने के बाद, हाती किजी को गलत नहीं गरता पानी में जाने है, पानी में जाने है, पानी है नो, इसलिए राहू के तू बोला गया शरारती बच्चे है, जो मां के पास जाके आकर कंट्रोल में रहते हैं, तो जब भी चंद्रमा के साथ आए इदरा, कंट्रॉल में रहते हैं, हालागी गरहेन लगा दो लाजा दे। शरारत करने ले बच्चे को यह मा थपड़ मारके चुप कराके बटा देती है तो चंद्रमा और मंगल दो ऐसे एक रहे हैं जो राहू को कंट्रोल कर लेते हैं रेमेडी बहुत असान है अभी आने दो नहीं तो ऐसे फिर यही चलता रहेगा लेकिन राहू देखो राहू का मैंने बताया ना कि अगर राहू है आपका बार में घर में तो सबसे में चीज कहा है ना डोंट डू चीप टॉक्स चीपनेस से बचना बहुत ज़रूरी है राहू इंसान से ऐसी हरकते करवाता है फालतू की मतलब उस से जान भूछ के ऐसी बाते करेगा किसी को कमेंट मारेगा दोस्तों में खडआ होगा או लड़की जाएगी उसके बारे में कुछ उल्टा सीथा बूलेगा उसको किसी और को ये बारे में उल्टा सीथा बूलेगा मतलब जो cheap talks होती है उस type की तरफ धखेलता है मतलब जितना वो करोगे वो बढ़ेगा वो बढ़ने से रोगना है तो करनी नहीं है बढ़ने से रोगना है करनी नहीं है मतलब शांत रहना है जैंट रहना है वो फिर अपना effect भी देगा आपको, पूरा का पूरा, अगर उसको रोकना है, तो थोड़ा सा अपनी, क्योंकि जब मैंने मतारा राउ बार में घर में है तो Jupiter को खराब करेगा, Jupiter कभी ऐसी बाते नहीं करता न, उल्टी सिदी, Jupiter तो सही planet है, वो तो कभी ऐसी चर्चों में नही लेकिन राउ जाएगा, राउ का मन करेगा ऐसी बाते करने का, बस यही फरक है, तो जब आप ऐसे करोगे, तो Jupiter और खराब होगा, और राउ और जादा strong होगा, फिर और बुरे result देगा, क्योंकि वहाँ पर तो बुरे result देने की, उसकी है ना हिसाब किताब, तो घुमाएग नेहल जी, बूलिए, अलो, सर, आपने कहा था कि जिनका शनी 10th house में है, उन्हें अपना घर में ही बनाना चाहिए, तो यह इसका रिलेशन वो घर उनके नाम पे है, तब ही एवालुएट होता है, या परिवार के किसी सदसी के नाम पे भी हो, ने, ने, मतलब वो मैं ऐसा, जब मैं शनीयों पर आँगा ना तो बहुत सारी बाते बताऊंगा, लेकिन देखो, पता है क्या होता है, अब घर तो हर आदमी का सपना है, कोई ना कोई घर तो बनाएगा इंसान, पिर उस पंदे को चाहिए कि अपने घर से ही काम करें, मैंने बोला ना घर से काम करना चाह बैठे बैठे उसको रिजल्ट आएगा, आपने तो देखा होगा, घर से काम करने पर रिजल्ट आता है ना जिसका आएगे प्लैनिट उसको, बिल्कुल आएगा, बस यही बात है, यही करना है उसको जिंदकी बार, उसको ज़्यादा कभी यह नहीं सोचना चाहिए कि मैं अगर कई वरा ऐसा होता है, कई बना किसी ऐसे बνसमों होता है, जहां परो बुलता है कि मैं घर से नहीं कर पहूंगा ऑच्छाइद, गर से करूँगा, तो मैं यह नहीं सकीा referring बैएक तो उससको बात के उपर कोई अपना बनाया काम नि बीजार सकता है उसको 5 एडिया तो पर पर नहीं जादा नहीं करने चीए जितनी ट्रेवलिंग करें उतना पिटेगा जो भी हमारे पास आएगा जैसे वान लोग कीपर है वो अपनी दुगाने बैटा वा उसको बार जागे कोई वेपार नहीं करना कि माल बेचना है डीलर से मिटिंग करनी है उससे मिटिंग करनी है कई शौप कि पर ऐसे होते हैं कि इनहें माल लों को जो समान बेचना है वह वह उनकी दुकान पर आगे उनको दे जाता है घृष लिए शॉक्स के लिए इसका मतलब ये है Okay, thank you. तरिप्ति अग्रवाल जी बोलिये. तरिप्ति अग्रवाल जी आपका माइक कामनी कर रहा. बोलिये. अन्म्यूट कीजिये. unmute तो आपने कर रखा है पर शायद mic काम नहीं कर रहा आपका आपकी आवाज नहीं आ रही बेट कीजिए मैं आपको दुबारा unmute करते हूँ तब तक आप इसको correct कर लीजी एक बर यूबी जी विजे मालिया जी बुलिए मैं कि इतना बड़ा पद्वी दे रहे हो यूबी तो विजे मालिया का ब्रेंट था लिखा वह भी यूबी आ रहा है इसके अंदर यूबी सिटी बैंगलोर के अंदर बने हो है ना जी बुलिए इसमें आपने सारी वाल्स तो बताईए एक नदरन वाल रहे गी है वह कौन सा एरिया है नॉर्दन वाल ऐसी वाल होती है जिसको सन कभी टची नहीं करता और एक में तो यह आपकी जो स्टोरी थी ना वो पसंद तो आई पर उसमें कॉस्टन उट गए साप अपने घर में नहीं रहता और चुए के घर में जाके रह ले वाली को रिलेट नहीं हो भाई विद ये एक्जामपल जैसे शनी इस नंट हाउस शनी 10 थाउस है न अपने घर पे बैटके काम करने से काम चलेगा हंड़र परसंट बट एक्जामपल में वह चुहे के घर बैटा है ना चुहे कर मताब कई लाल किताम में बोला उसे अपना नहीं सोुषिए खर बनाना नहीं है जए किराए की मिगान में रहेये खा तो सहीा रहे का है वह या सो किराए के मिगान में किसी उप mm इंच की सैंजमिय highly फिर्फट जो सही जगापे आया है और उस साल कोशिश करनी जाएगी मैं गर बैट के काम करने की कोशिश करूँ ज्यादा भागूं दोड़ू ना मैं तब ट्रेवलिंग ना करूं ज्यादा अब बही जॉब होगी तो जॉब तो होगी पिटेगा कहने का मतलब यह है उसके लिए खत्रा है तो उसको नहीं जाना चाहिए तो उसलिए उसको अगर वो घर से काम कर रहा है तो उसके लिए वो शुब फलडायाग होगा आच्छा आप मैं यह कह रहा हूँ अब देखो Snayal जी ने question बूझा था अभी Snayal जी को मैं unmute करते हूं Snayal जी unmute करना जड़ा आप अपने आपको जी सर्थ आपका खुद का है 10 गर में काम करते हो नगा आप घर से ही बिल्कुल और अपने आप आते है अज बिलकुल आते है मतलब कोई आपको उस काम की नॉलेज नहीं थी प्रायर? नहीं, नहीं, बिल्कुल ऐसे ही स्टार्ट किया और विदाउट कोई मैंने मार्केटिंग स्किल या वो सब किये बिना अपने आप ही आए अपने आप घर बैटे-बैटे आगे ना गराख आपके बिना मार्केटिंग बिना किसी चीज के बहुत कुछ भी नहीं किया और आपके परोस से लेकर हर जगा तक कॉम्पिटीटर थे आमने सामने सब जी बिल्कुल है देख लो सिंपल है मतलब शनी दसमें घर में है उस बंदे को उल्टा समल्लो कुद्रत की दरव से वर्दान है कि घर बैटके काम करें कोचिंग सेंटर कोल ले घर के अंदर टूशन पढ़ाना शुरू करते वह इतना चल जाएगा वो जो भी काम करेगा घर बैटके चल जाएगा श्राब करेगाल लेकिन वैसी नौकरी होगी जैसे सवाइप सपेरे के लिए कर रहें कि मुझा पूरा जिन नाचतर है लास्ट में पैसे सारे सपेरे ले जए गा करेगा है बैट जाब फिर से जागे टोकरी में बैट जा तो यह आदमी नौकरी में उतना ही परेशान रहेगा इसको इसा लेगा कि मेरा यूज हो रहा है और मेरे को नहीं मिल रहा है जो मिलना चाहिए हमेशा अपना काम करेगा सक्सेस्फ़ बैटके करना है वह जाएगा इसलिए कई बार बोल दिया जाता है कि घर मत लेकिन घर बनाना एक ऐसी चीज़ है जो कि हर आत्मी बनाई जब पैसा कमाएगा तो बनाएगा ना यार क्योंकि पैसा तो आएगा इसके पास पैसा ना या यह नहीं हो सकता पैसा बहुत देता है लेकिन फिर जब पैसा आएगा तो इंसान अपना घर क्यों नहीं बनाएगा बनाएगा पर फिर वही है कि अपनी जगे बनाओ और घर बैठके ही काम करो वो सबसे बेस्ट है ऐसे लोगों के लिए अच्छा चलिए आगे और पता चलेगा जी बिलकुल तेंक यू अजा सोना होना नहीं है कि तुमने आप बीनिता जी से क्वेश्चन पूछ लूँ विनिता जी को तो सोना हो पहली इनके घर महाँ पर चार बच्चों कि हो गया पता नहीं सुवाई के कि वीनिता जी क्या टाइम हो गया ओन फॉर्टी हो रहें सार्ट अच्छा आपने कुछ का तो बताया की शेप और कलर कुछ इसका लेकिन मोसली का आपने नहीं बताया की कोई बात नहीं अभी आएगा सबका कोई यह तो अभी चलते ही रहेगा अजली जी बुलिए सर मैं तो पूछनी वाली थी की कर क्या है लेकिन फिर मैंने उसे धून लिया गूगल पर थेंक्यू अच्छी बात है गूगल पर निदी जी बुलिए निदी जी अन्म्यूट कीजिए हलो हां जी बुलिए सर दो तीन चीज़े हैं एक तो सर यह वीडियो जो हैं जो आपने दो लेसंस के बुले और यह बड़ा सा जल्दी अप्लोड कर रहा दीजिए करकि नेक्स क्लास अब मेरा यह आज का भी स्टार्टिंग का क्लास ठीक है वो जो दो वीडियो वो तो आप देख चुके हो समलो आपके लिए नहीं है बाकी लोगों के लिए ठीक है सर और दूसरा मैं यह बोल रही थी कि हाँ इसमें लाल किताब में हम लोग सिर्फ और सिर्फ लगन कुंडली पर काम करेंगे ना दो मधब क्योंकि जैसे बहुत सारे तरह के पार्ट्स होते हैं कुंडली में इसमें मेजरली लगन कुंडली और सर यह जो आप वर्ष वल वर्ष वल हर बार बोलते रहता हैं वह आप बनाना सिखाएंगे क्या कि कैसे वर्ष वल आप मी बनता है उसमें estrosage खोलोगे वर्षफल बन जाएगा उसके अंदर बनाना सिखा भी दूँगा लेकिन उसमें बन जाता है अराम से वर्षफल आजाएगा बनावार ठीक है सर और एक चीज़ मुझे बोननी थी कि अगर आप इसका PDF मतब पूरे कोर्स का स्टार्टिंग में अगर शेर कर पाए हमसे तो क्या ना पूरा शेर नहीं होगा PDF जो जो चैप्टर होता जाएगा उसका PDF उसमें आता जाएगा नहीं सर मतब अगर मतब वो तो रिकॉर्डिंग में आएगा न मैं ये सूच रही थी अगर इस कोने प्रीट आएगा पूरा को सेप्टर को पढ़ाएगा उसका PDF डाल देंगा अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है सथी थी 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 परशांद जैन जी बुलिये रहा एग को प्रशन आए प्लेट की डिरेक्शन में साउथीस्ट को वीनस रूल करता है. साउथीस्ट को वीनस रूल करता है वास्तू के हिसाब से. जो प्लैनेट डिरेक्शन के रूल करते हैं उसके हिसाब से लाल किताब के अपने फंडे हैं लाल किताब के अपने सिस्टम है लेकिन अगर आप उसमें भी देखोगे ना तो एक चीज समझे